Hello my dear students, welcome करता हूं मैं bharat panchal और chemistry Guruji अगेन आप सबका एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो में। तो D and F block element जो कि हमारा सेवन मार्क्स का चैप्टर है, इसको हम सिक्सटी मिनट्स के अंदर करने वाले हैं। इस चैप्टर की Rapid Revision हो जाएगी, है ना, बढ़िया बढ़िया इंपॉर्टेंट पॉइंट बहुत अच्छे से स्पीडली हम लोग देखेंगे और इसके साथ साथ इंपॉर्टेंट NCERT question भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो बहुत बढ़िया वीडियो रहेगी आप सबके लिए। इस लेक्चर में मैंने जो भी नोट्स की यूज़ किए हैं वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे हमारे Telegram Channel जो कि bharat panchal sir के नाम से है। और अगर आपको चैप्टर वाइज डिटेल नोट्स चाहिए, सारे के सारे Premium Notes चाहिए, वो आपको मिल जाएंगे हमारी वेबसाइट chemistryguruji dot com, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। एंड इंपॉर्टेंट बात यह है कि बहुत सारे बच्चे मुझे बोलते हैं कि सर लाइव पढ़ाओ, हमें डेली आपके साथ लाइव पढ़ना है, आपके पेड बैचेज में पढ़ना है। हमारे लाइव क्लासेस भी स्टार्ट हो गई हैं जिनको आप यहाँ से अवेल कर सकते हो, ठीक है बेटा। और बेटा जी आप सबके लिए अगर मैं बात करता हूँ बेस्ट बुक की, बेस्ट पीवाईक्यू बुक तुम्हारे सर ने डिज़ाइन की है, जिसमें सब कुछ है जो आपको एक अच्छी बुक में चाहिए। बढ़िया से नोट्स हैं, बढ़िया NCERT question है, बढ़िया Previous Year Question है, chapter wise, topic wise, new pattern के क्वेश्चन हैं, है ना, एमसीक्यूज़ हैं, तो इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जरूर फ़ायदा उठाइए और चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे D and F block element. चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कि हम लोग डी ब्लॉक एलिमेंट्स किसे कहेंगे। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप सबको आती है, तो those elements in which last electron enters in D subshell of penultimate shell. अब ये penultimate shell, valence shell, anti penultimate shell, ये बड़े कॉमन से वर्ड हैं। देखिए पेनल्टीमेट वर्ड, सबसे पहले मैं बात करता हूँ वैलेंस शेल। वैलेंस शेल कहा जाता है बेटा जी आउटर मोस्ट शेल को, और इसके लिए हम लोग एन वर्ड यूज करते हैं। साथ के साथ अगर मैं बात करता हूँ पेनल्टीमेट की, पेनल्टीमेट वर्ड यूज किया जाता है, पेनल्टीमेट वर्ड यूज किया जाता है N minus one, last but one, last से एक पहले। और एक वर्ड हम लोग यूज करते हैं anti penultimate, anti penultimate. Anti penultimate का मतलब क्या होता है, एन माइनस टू। जैसे अगर कहीं पर आउटर मोस्ट शेल टेंथ है तो वहां वो वैलेंस शेल कहलाएगी, तो पेनल्टीमेट शेल क्या होगी, नाइन्थ, एंटी पेनल्टीमेट शेल क्या होगी, एट्थ। इस तरह से बात होती है। तो डी ब्लॉक एलिमेंट्स किसे कहेंगे, जिसमें भी लास्ट इलेक्ट्रॉन डी ऑर्बिटल में एंटर करता है। ये आप सबने देखा होगा बेटा, ये हमारे पास पीरियोडिक टेबल होती है। इसमें जो मिड में है, ये जो पोर्शन होता है बेटा, ये डी ब्लॉक के नाम किया गया है, ये हमारे पास एफ ब्लॉक के नाम किया गया है, ये हमारे पास एस ब्लॉक है और ये हमारे पास पी ब्लॉक होता है। बात करते हैं कॉन्फ़िगरेशन की, तो इनकी जनरल कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है, N S zero two two N minus one D one two ten. आगे मूव करते हैं, ये हमारे पास बेटा जी डी ब्लॉक की चार सीरीज होती हैं, इसे हम बोलते हैं थ्री डी सीरीज जो कि स्कैंडियम से लेकर जिंक तक होती है। ये हमारे पास होती है फोर डी सीरीज जो ड्यूटेरियम से लेकर कैडमियम तक होती है। ये हमारे पास होती है फाइव डी सीरीज जो कि लैंथेनम से लेकर मरकरी तक होती है, और ये हमारे पास होती है सिक्स डी सीरीज जो एक्टिनम से लेकर कोपरनिशियम तक होती है। एक बड़ा फेमस क्वेश्चन बनता है कि डी ब्लॉक एलिमेंट का दूसरा नाम होता है। डी ब्लॉक एलिमेंट का दूसरा नाम क्या होता है बेटा, D block elements are also known as, इनका दूसरा नाम होता है ट्रांजिशन एलिमेंट। इनको ट्रांजिशन क्यों बोला जाता है? देखिए ट्रांजिशन का मतलब एक तो ये होता है कि एक मोटा पतला हो रहा है, है ना, हाइपोथेटिकली स्पीकिंग कि मैं कल फिट हो जाऊं, तो ये ट्रांजिशन कहलाएगा।
है ना। तो डी ब्लॉक के एलिमेंट क्या करते हैं, एस से पी की तरफ जाते हुए ट्रांजिशन शो करते हैं। बट, uh, आईयूपीएसी इस बात को नहीं मानते, वो बोलते हैं कोई बढ़िया सी डेफिनेशन दो। तो बढ़िया डेफिनेशन क्या दी जाती है, those elements which have partially filled d orbital, या कह लीजिए इनकम्प्लीट डी ऑर्बिटल, जिनके डी ऑर्बिटल में कुछ ना कुछ कमी हो तो उनको हम लोग क्या बोलेंगे, ट्रांजिशन एलिमेंट। डी में एक से लेकर दस इलेक्ट्रॉन तक जाते हैं, बट स्टार्टिंग तो D one, D two, D three, D four इस तरह से होती है, तो सबके पास कुछ ना कुछ कमी होती है, तो मैक्सिमम डी ब्लॉक एलिमेंट को हम लोग ट्रांजिशन एलिमेंट बोलते हैं। साथ के साथ कुछ एलिमेंट ऐसे भी होते हैं जैसे कि जिंक, कैडमियम, मरकरी, इनके पास क्या है, फुली फिल्ड डी ऑर्बिटल होता है, इनके डी में टेन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो they do not show much resemblance with other transition element, इनको हम लोग ट्रांजिशन एलिमेंट कंसिडर नहीं करते हैं। आगे मूव करते हैं बेटा, हमारे सिलेबस में जो डिटेल में हम लोगों ने डिस्कस करना है वो डिस्कस करना है थ्री डी सीरीज को। थ्री डी सीरीज को आप लोग याद कैसे रख सकते हो, कई सारे तरीके हैं, आप लोग कमेंट सेक्शन में बता देना जो आपको अच्छा लगता हो। मुझे तो ये अच्छा लगता है क्या कि सुनो तुम विवाह कर लो मुझसे फिर कोई नहीं कहेगा जानू। एक चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि ये तुम ऐसे नहीं तुम खुद से ट्राई करने लगो, ट्रिक बोलते जा रहे हो और कहीं थप्पड़ चट्टू लग जाए, है ना। मतलब ये जस्ट फॉर फन एक बनाई गई ट्रिक है, कॉपी में लिख लेना और मन मन में गुनगुनाना है, बाहर मत गुनगुनाना, दिक्कत हो सकती है। तो ये हमारे पास थ्री डी सीरीज है, scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, zinc, है ना। कॉन्फ़िगरेशन आप सबको आती होगी, आनी चाहिए, ठीक है। तो हम ए आर एटीन कर देंगे, सब में फोर एस टू आएगा और फिर जितने भी इलेक्ट्रॉन बचेंगे, जैसे इसका एटॉमिक नंबर इक्कीस है, अठारह दो बीस और एक इक्कीस, इसका एटॉमिक नंबर बाईस है, अठारह दो बीस और दो बाईस, इस तरह से है। यहाँ पर दो एक्सेप्शनल केस हैं, क्रोमियम एंड कॉपर। क्रोमियम और कॉपर की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एक्सेप्शनल कैसे है कि यहाँ पर बेटा जी एस में आप देखो तो वन, अ, टू नहीं है, एस में वन है। एस में एक इलेक्ट्रॉन देके डी में फाइव कर रहे हैं। कॉपर ने क्या किया, एस में एक इलेक्ट्रॉन देके डी में टेन कर लिया। सर ऐसा क्यों किया गया? देखिए देखा गया है कि कोई भी जो सबशेल होती है ऑर्बिटल होते हैं वो या तो तब स्टेबल होते हैं जब वो हाफ फिल्ड हो जाए, या फिर वो तब स्टेबल होते हैं जब वो फुली फिल्ड हो जाए। तो डी की पूरी कोशिश ये रहती है कि या तो मेरे पास पाँच इलेक्ट्रॉन हो जाए या फिर मेरे पास दस इलेक्ट्रॉन हो जाए। तो इस तरह से इसको अचीव करने के लिए क्रोमियम ने एस से एक इलेक्ट्रॉन ले लिया, कॉपर ने भी एस से एक इलेक्ट्रॉन ले लिया और क्रोमियम ने डी में फाइव और कॉपर ने डी में टेन कर दिया। यहाँ से क्वेश्चन बेटा कई बार बन जाते हैं, जैसे मैंने कि आपसे क्वेश्चन पूछा कि क्रोमियम है, क्रोमियम का एटॉमिक नंबर ट्वेंटी फोर है और इस चैप्टर का जो बेस है वो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पे डिपेंड करता है। तो बताओ इसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगी, क्या हो जाएगी भाई, A R eighteen four S one three D five. अब मैंने कर दिया क्रोमियम थ्री पॉजिटिव, क्रोमियम का एटॉमिक नंबर होता है ट्वेंटी फोर। अब थ्री प्लस का मतलब है थ्री माइनस। देखिए मेटल है, मेटल हमेशा इलेक्ट्रॉन देना पसंद करती है तो इन पे पॉजिटिव चार्ज आएगा और इलेक्ट्रॉन इनके माइनस ही होंगे। तो बेटा क्या हो जाएगा, फोर एस में से हो जाएगा जीरो और थ्री डी में हो जाएगा थ्री, और यहाँ पर हमारे पास आ गया ए आर एटीन। कुछ और भी केस किया जा सकता था। फॉर एग्जांपल हमारे पास आयरन है, मैं आपसे पूछता हूँ आयरन की कॉन्फ़िगरेशन बताइए। आयरन का एटॉमिक नंबर 26 होता है, इसकी कॉन्फ़िगरेशन सिंपल चलती है। कैसे? A R eighteen four S two three D six, अठारह दो बीस और छः छब्बीस। मैंने कॉन्फ़िगरेशन आपको करने को बोली कि एफ ई टू पॉजिटिव की कॉन्फ़िगरेशन कर दीजिए। एफ ई का एटॉमिक नंबर 26 है तो कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगी? A R eighteen four S zero three D six. अगर मैं आपको बोल देता हूँ एफ ई थ्री पॉजिटिव की कॉन्फ़िगरेशन कीजिए, एफ ई का एटॉमिक नंबर 26 तो ये क्या हो जाएगा? A R eighteen four S zero and three D five. ये था ना बेटा, four S two three D six था। आपने तीन इलेक्ट्रॉन माइनस करने तो दो इधर से जाएंगे आउटर मोस्ट शेल से, है ना, और एक यहाँ से चला जाएगा तो थ्री डी में क्या हो जाएगा? फाइव। इस तरह से कोई भी कॉन्फ़िगरेशन की जा सकती है, इंपॉर्टेंट है। आगे मूव करते हैं एटॉमिक रेडियाई के ट्रेंड। देखिए एटॉमिक रेडियाई का जो ट्रेंड देखा जाता है लेफ्ट राइट जब हम जाते हैं तो जनरली होता है कि साइज इस तरह से डिक्रीज होना चाहिए, बट डी ब्लॉक में एक थोड़ा सा अलग सा पैटर्न है। क्या पैटर्न है कि पहले तो साइज डिक्रीज होता है, फिर साइज सेम रहता है और फिर साइज इंक्रीज होता है। लगभग मैग्नीज तक साइज डिक्रीज होता है, फिर जैसे जैसे पेयरिंग होने लगती है इलेक्ट्रॉन्स की तब साइज क्या होने लग जाता है, सेम रहने लगता है। और जब हम एंड में पहुंचते हैं, कॉपर जिंक तक पहुंचते हैं बेटा, उन केसेस में साइज जो है इंक्रीज करने लग जाता है। ये लिखा गया है as we move from left to right atomic radii decrease first decreases then decreases slowly then remain same लिख सकते हो आप लोग, and increases in the end of the series. अब क्वेश्चन अराइज होता है कि ऐसा होता क्यों है, स्टार्टिंग में साइज डिक्रीज क्यों हुआ? क्योंकि बेटा स्टार्टिंग में न्यूक्लियर चार्ज बढ़ रहा है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ रहा है, वो इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, साइज कम कर जाएगा। मिड में क्या होगा, स्क्रीनिंग इफेक्ट राइज होगा। स्क्रीनिंग क्या होता है, जब बाहर के इलेक्ट्रॉन को अंदर नहीं आने देगा, ठीक है, तो वहां पर साइज सेम सेम रहने लगेगा। और जब हम सीरीज के एंड में पहुंचते हैं, कॉपर जिंक तक पहुंचते हैं, वहां पर इलेक्ट्रॉन्स की बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स हो गए तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन होने लगेगी, और जब इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन होने लगेगी तो बेटा जी साइज क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। यही आप लोगों ने लिखा भी हुआ है। This decrease in atomic radii in the beginning is due to the increase in effective nuclear charge. Effective nuclear charge बढ़ रहा है, ठीक है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन्स अट्रैक्ट होंगे। With the increase in number of electron in N minus one D subshell the screening effect, mid में क्या होता है, स्क्रीनिंग इफेक्ट राइज होने लग जाता है, है ना, effect which counter balance the effect of increase nuclear charge. जो स्क्रीनिंग इफेक्ट क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन्स को अंदर आने से रोक रहा है, और न्यूक्लियर चार्ज का जो इफेक्ट है कि मुझे तो अट्रैक्ट करना है, ये इसको काउंटर बैलेंस कर देता है। सिंपल समझो, स्क्रीनिंग इफेक्ट क्या होता है, जो बाहर के इलेक्ट्रॉन को अंदर नहीं आने देता, इसकी वजह से साइज क्या रहने लग जाएगा, सेम। और in the end of the series क्या होने लगेगा, electron electron repulsion takes place, और जब रिपल्शन होगी तो साइज क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। आयनिक रेडियस की बात करते हैं बेटा। आयनिक रेडियस देखिए, इन पे पॉजिटिव चार्ज होगा, पॉजिटिव चार्ज मतलब प्रोटॉन्स बढ़ रहे हैं, न्यूक्लियर चार्ज बढ़ रहा है, तो साइज आप देखोगे डिक्रीज ही होगा, ठीक है। In general ions of the same oxidation state in a given series show progressive decrease. अच्छा, अगर आप कहीं पर ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ा रहे हो, प्लस टू से प्लस थ्री कर रहे हो, मतलब पॉजिटिव चार्ज और ज़्यादा बढ़ रहा है, और जब पॉजिटिव चार्ज और ज़्यादा बढ़ रहा है तो साइज और ज़्यादा घटेगा।
क्लियर है, यही लिखा गया है radius is inversely proportional to oxidation state. जितना पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा होता जाएगा रेडियस कम होता जाएगा, साइज जो है वो कम होता चला जाएगा। आगे मूव करते हैं melting point and boiling point. देखिए डी ब्लॉक के जो एलिमेंट्स होते हैं वो अच्छे मेटल कंसीडर किए जाते हैं। क्यों? They have strong metallic bond, they have strong metallic bond. और स्ट्रॉन्ग मेटालिक बॉन्ड क्यों होता है बेटा? Due to the presence of unpaired electron, due to the presence of unpaired electron, क्योंकि इनके पास अच्छे खासे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। जितने ज़्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे उतना स्ट्रॉन्ग मेटालिक बॉन्ड होगा, और जितना स्ट्रॉन्ग मेटालिक बॉन्ड होगा उतनी ही मेटल हार्ड मानी जाएगी। तो देखा गया है मेल्टिंग पॉइंट को अगर आप ध्यान दो, स्टार्टिंग में इंक्रीज कर रहा है और फिर डिक्रीज करने लग जाता है। क्यों? क्योंकि बाद में पेयरिंग होने लग जाती है। यहाँ पर एक एक्सेप्शन आपको देखने को मिलता है, वो है मैग्नीज। ये क्वेश्चन मतलब नहीं पूछा जाएगा, बट आप लोगों को नॉलेज के लिए पता होना चाहिए कि मैग्नीज के पास तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन अच्छे हैं। अगर आप मैग्नीज की बात करो, मैग्नीज का एटॉमिक नंबर 25 है, 25 के हिसाब से अगर मैं इसकी कॉन्फ़िगरेशन कर दूं तो ये क्या बनेगा, A R eighteen, four S two, three D five. S में कितने इलेक्ट्रॉन है बेटा? एस में यहाँ पर 2 इलेक्ट्रॉन है, और डी में कितने इलेक्ट्रॉन है बोल बोलो? डी में यहाँ पर 5 इलेक्ट्रॉन है भाई, है ना, 1 2 3 4 5। तो फिर अभी मैंने बोला कि जितने ज़्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे उतना स्ट्रॉन्ग मेटालिक बॉन्ड होगा और उतना ही हाई मेल्टिंग पॉइंट होगा। फिर ये क्या फंडा है? देखिए बोला मतलब ये वही है कि आंसर को सेटिस्फाई करने की कोशिश की गई है कि ऐसा हो सकता है कि मैग्नीज के पास एग्जैक्ट हाफ फील्ड कॉन्फ़िगरेशन आ गया तो एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी आ गई है, तो ये अपने इलेक्ट्रॉन्स को मेटालिक बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं करने देगा और जिसकी वजह से इसका मेल्टिंग पॉइंट क्या है, कम होता है। क्लियर है? Melting point D block element का ज़्यादा क्यों होता है? स्ट्रॉन्ग मेटालिक बॉन्ड की वजह से। स्ट्रॉन्ग मेटालिक बॉन्ड क्यों होता है? अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की वजह से। तो जिसके पास भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ज़्यादा वो उतना ही हार्ड मेटल, उतना ही melting point, boiling point high. एक दो एक्सेप्शन है मैग्नीज वगैरह, क्योंकि उनके पास डी फाइव कॉन्फ़िगरेशन आती है, एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी आ जाती है, है ना। कई बार पूछ लिया जाता है कि जिंक, कैडमियम, मरकरी का मेल्टिंग पॉइंट इतना लो क्यों होता है, इनको सॉफ्ट मेटल क्यों मानते हैं? क्योंकि इनके पास पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं और पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की वजह से क्या हो जाता है बेटा, मेटालिक बॉन्ड वीक हो जाता है और इस वजह से सॉफ्ट मेटल होती हैं। आगे मूव करते हैं मेटालिक करैक्टर, ये मैंने अभी बात की है। अच्छा, यहाँ पर एक दो बात याद रखिए, tungsten has the highest melting point, mercury is the only metal which exist in liquid form. बेइज्जती करवा दी मेटल्स की। मेटालिक करैक्टर की बात करते हैं, show all the properties of general metal. Strength of metallic bond किस पे डिपेंड करती है? नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन पे, ठीक है। Chromium is a hard metal while zinc is a soft metal. Chromium hard क्यों है? क्योंकि इसके पास अनपेयर्ड है, और जिंक सॉफ्ट क्यों है? क्योंकि इसके पास सारे इलेक्ट्रॉन पेयर्ड हैं। अच्छा, अगर मैं अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की बात कर रहा हूं, इट मींस मैं डी ऑर्बिटल के अंदर, डी सबशेल के अंदर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की बात कर रहा हूं। कई बार एस में भी अनपेयर्ड हो सकता है, बट एस के अनपेयर्ड की बात नहीं करोगे, अनपेयर्ड सिर्फ डी की बात करेंगे।
उसके बाद है इंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन। ये क्या बीमारी होती है? आपके पास कोई एलिमेंट है सॉलिड फॉर्म में, आप इसको सॉलिड से कन्वर्ट करना चाहते हो गैसेस फॉर्म में, तो ऑब्वियसली कुछ एनर्जी लगेगी, उस एनर्जी को ही हम लोग क्या बोलते हैं, इंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन। तो इंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन भी एक मेल्टिंग पॉइंट वाला ही, अ, ऑर्डर फॉलो करेगी, मतलब जितना स्ट्रॉन्ग मेटेलिक बॉन्ड होगा वो मेटल उतनी हार्ड होगी और उसको गैसेस फॉर्म में कन्वर्ट करना उतना ही मुश्किल होगा, उतनी ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी। आयनाइजेशन एनर्जी, भाई इलेक्ट्रॉन्स निकालना है इनसे, lies between S and P block element. Ionization energy increases from left to right in a period. Left right बढ़ती है क्योंकि न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है और न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है तो इलेक्ट्रॉन को निकालना मुश्किल हो जाता है। वो न्यूक्लियर चार्ज ही है जो इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ होल्ड करके रखता है। Zinc, cadmium, mercury have very high, उनमें से इलेक्ट्रॉन निकालना बहुत मुश्किल है। इसका रीजन क्या है? क्योंकि उनका डी टेन है। अब कोई अपना डी टेन क्यों तोड़ेगा, है ना, तब फिर तो वो अनस्टेबल हो जाएंगे, तो उनमें से इलेक्ट्रॉन निकालना बहुत मुश्किल है। अच्छा, नेक्स्ट आता है हमारे पास फॉर्मेशन ऑफ इंटरस्टिशियल कंपाउंड। इससे पहले आपको एक वर्ड पता होना चाहिए, इंटरस्टिशियल साइट। इंटरस्टिशियल साइट क्या होता है बेटा? देखो ये हमारे पास डी ब्लॉक के एटम्स हैं, है ना, और एटम्स को आप कितना भी अच्छे से फिट कर लो, उनके पास कुछ ना कुछ स्पेस जो है वैकेंट बच ही जाता है। इस वैकेंट स्पेस को हम लोग बोलते हैं वॉइड या फिर इंटरस्टिशियल साइट। और जब हम इन इंटरस्टिशियल साइट में छोटे-छोटे एटम्स को फिट कर देते हैं, ठीक है, वो छोटे-छोटे एटम्स क्या हो सकते हैं ब्रावो? वो हो सकते हैं हाइड्रोजन, कार्बन, बोरोन, नाइट्रोजन, इस तरह के एलिमेंट। तो हमारे पास जो कंपाउंड बन के निकलते हैं उन्हें हम लोग बोलते हैं, अ, इंटरस्टिशियल कंपाउंड। लिखा भी गया है transition metal have a tendency to form interstitial compound. कब बनते हैं? जब इन वैकेंट साइज, अ, साइट्स के अंदर, इन वैकेंट स्पेसेस के अंदर स्मॉल एटम्स हम लोग फिट कर देंगे। They are usually non stoichiometric, neither typically ionic nor covalent. कुछ एग्जांपल हैं T I C, M N four N, F E three N. और बेटा इनकी बात करें तो ये हार्ड होते हैं मेटल के कंपैरिजन में। ऑब्वियसली मेटल के बीच में कुछ ना कुछ स्पेस वैकेंट है, अब हमने वो स्पेस फिल कर दिया है तो इनके अंदर हार्डनेस आई जाएगी। अगली बात है the interstitial compounds are very hard, retain metallic conductivity, have high melting point and are chemically inert होते हैं, ये नॉन रिएक्टिव होते हैं। अगली बात है बेटा जी हमारे पास अलॉय फॉर्मेशन। क्या ये अलॉयज बनाते हैं? तो इसका आंसर है यस, बहुत बढ़िया अलॉयज बनाते हैं। इसका रीजन क्या है? क्योंकि देखो डी ब्लॉक के जितने भी एलिमेंट्स हैं उनका जो साइज होता है वो स्मॉल होता है, सिमिलर होता है। स्मॉल सिमिलर साइज की वजह से इनको बहुत इजीली रिप्लेस किया जा सकता है। एक मेटल के एटम दूसरे मेटल के एटम को इजीली रिप्लेस कर सकते हैं। मैं आपको एक एग्जांपल देकर समझाता हूँ। देखो जस्ट अ मिनट, जस्ट अ मिनट बेटा।
ये है, है ना, ये हमारे पास है मेटल ए और ये हमारे पास है मेटल बी। अब देखो इनका साइज सिमिलर है तो इजीली एक दूसरे को रिप्लेस कर सकते हैं, और जब इजीली एक दूसरे को रिप्लेस कर सकते हैं तो एक दूसरे की अच्छी प्रॉपर्टीज भी इनके अंदर आ सकती हैं। मैं आपको एक एग्जांपल देके समझाता हूँ कि जो गोल्ड होता है बहुत ही सॉफ्ट मेटल है, है ना, इवन प्योर गोल्ड से ज्वेलरी नहीं बनाई जाती, तो उसके अंदर हार्डनेस को इंट्रोड्यूस करने के लिए उसके अंदर कॉपर की या फिर सिल्वर की मिक्सिंग की जाती है। मतलब मेटल्स की कुछ प्रॉपर्टीज अच्छी हो जाती है, कुछ कमियां रह जाती है, तो उनमें मिक्सिंग चल जाती है और उसी को अलॉय बोलते हैं। Alloys are homogeneous solid solution. Many of d block element form alloys because they have similar atomic radii, due to which they can easily replace the atom of other metal. Alloys thus formed and often have high melting point. Example है ब्रास जो कि कॉपर जिंक से मिलकर बनता है, ब्रॉन्ज जो कि कॉपर एंड टीन से मिलकर बनता है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ की। अगर हम किसी डी ब्लॉक के एलिमेंट को मैग्नेट के सामने रखेंगे तो दो पॉसिबिलिटी है कि वो उधर अट्रैक्शन भी शो कर सकता है, रिपल्शन भी शो कर सकता है। तो देखा गया मोस्टली जो डी ब्लॉक एलिमेंट थे या फिर कह लीजिए ट्रांजिशन एलिमेंट जो थे वो पैरामैग्नेटिक नेचर के होते हैं। बेटा दो मैग्नेटिक नेचर डिस्कस करते हैं हम लोग, एक होती है पैरामैग्नेटिक। पैरामैग्नेटिक का मतलब क्या होता है बेटा? अट्रैक्शन टुवार्ड्स मैग्नेटिक फील्ड। और एक होता है डायमैग्नेटिक। डायमैग्नेटिक का मतलब क्या होता है? रिपल्शन टुवार्ड्स मैग्नेटिक फील्ड। लिखा गया है diamagnetic substance are repelled by magnetic field while paramagnetic substance are attracted by magnetic field. अब क्वेश्चन ये राइज होता है कि पैरामैग्नेटिक नेचर कौन शो करेगा? कोई भी वो एलिमेंट जिसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे वो पैरामैग्नेटिक होगा, और जिसके पास एक भी अनपेयर्ड ना हो या कह लीजिए सारे के सारे इलेक्ट्रॉन पेयर्ड हो वो हमारे पास डायमैग्नेटिक नेचर शो करेंगे। अच्छा, एक वर्ड आप लोगों को और शो, सुनने को मिलता है फेरोमैग्नेटिक, जिसकी अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होती है। पैरामैग्नेटिक अट्रैक्टिव, वीकली अट्रैक्टिव, जो स्ट्रॉन्गली अट्रैक्टिव होते हैं उन्हें फेरोमैग्नेटिक कहते हैं। और फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस से ही आप लोग परमानेंट मैग्नेट बनाते हो। अब कोई सब्सटेंस कितना अट्रैक्टिव है कितना रिपल्सिव है, इसके लिए एक कैलकुलेशन होती है जिसे हम लोग बोलते हैं मैग्नेटिक मोमेंट। क्या बोला जाता है भैया? Magnetic moment. मैग्नेटिक मोमेंट को हम लोग म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं एंड इसका फॉर्मूला होता है root N into N plus two, where N means क्या होता है बेटा? एन मीन्स होता है number of unpaired electron, number of unpaired electron, और इसकी यूनिट हुआ करती है बी एम। जैसे कि हमारे पास एक एग्जांपल है, मैंने आपको बोला एफ ई टू पॉजिटिव है, इसकी मैग्नेटिक नेचर पे कमेंट करो और इसकी मैग्नेटिक मोमेंट भी कैलकुलेट करनी है। तो क्या करोगे, एफ ई का एटॉमिक नंबर 26 होता है, 26 के हिसाब से अगर मैं इसकी कॉन्फ़िगरेशन करूँ तो क्या हो जाएगी, A R eighteen four S two three D six. अब टू प्लस है तो टू माइनस होगा और माइनस हमेशा आउटर से होते हैं पहले, तो एस में से गया फोर एस जीरो। अब यहाँ पर हमारे पास बच गया थ्री डी, डी में देखिए दो तीन चार पाँच। डी में कितने इलेक्ट्रॉन है? छः। एक दो तीन चार पाँच और ये छः। अब देखिए आपको अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहे हैं तो आप लोग क्या बोल दोगे? इट इज़ पैरामैग्नेटिक। और ये पैरामैग्नेटिक काहे है? को जिसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हमें देखने को मिल गए। अब पैरामैग्नेटिक है तो मैग्नेटिक मोमेंट निकालेंगे, mu is equal to root N into N plus two, where N means number of unpaired. कितने अनपेयर्ड है बेटा? वन टू थ्री फोर। तो यहाँ पर root four into four plus two, ये कितना हो जाएगा? रूट ट्वेंटी फोर, और इसकी यूनिट क्या हो जाती है? बी एम। आगे मूव करते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन। अब नेक्स्ट चैप्टर भी आएगा हमारे पास कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड को ही कॉम्प्लेक्स बोला जाता है। कॉम्प्लेक्स कब बनता है? कुछ मेटल एटम होते हैं उसके साथ लिगेंड्स अटैच हो जाते हैं। तो देखा गया कि कॉम्प्लेक्स बनाने की सबसे ज़्यादा जो कैपेसिटी होती है वो डी ब्लॉक के एलिमेंट्स के अंदर होती है। कुछ इस तरह से आप लोग उनको रिप्रेजेंट करते हो। मैं एक एग्जांपल दूँ, जैसे F E C L six three negative, इस तरह से ये है। अब यहाँ पर आपको इसे सेंटर मेटल एटम बोलते हैं। ये जनरली डी ब्लॉक से होती है। उसका रीज़न क्या है? इनके एलिमेंट्स का साइज स्मॉल होता है, इनका न्यूक्लियर चार्ज हाई होता है। हाई न्यूक्लियर चार्ज की वजह से लिगेंड्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकते हैं, क्योंकि लिगेंड्स इलेक्ट्रॉन देना चाहते हैं। और नेक्स्ट बात, presence of vacant d orbital, इनके पास डी ऑर्बिटल खाली होता है तो ये इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है कैटालिटिक प्रॉपर्टीज। बेटा आप लोगों ने बहुत सारे रिएक्शन देखी होगी जहां पर हम कैटलिस्ट का यूज करते हैं। कैटलिस्ट क्या होते हैं? वो केमिकल सब्सटेंस जो किसी भी रिएक्शन को स्पीड अप करते हैं, है ना। और आप देखोगे कि मोस्टली जो कैटलिस्ट होते हैं वो डी ब्लॉक के एलिमेंट होते हैं, डी ब्लॉक के एलिमेंट से बने हुए कंपाउंड्स होते हैं। अब ऐसा क्यों है? इसका रीजन होता है their ability to adopt multiple oxidation state. यही लिखना है आप लोगों ने। अभी मल्टीपल ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है यह भी थोड़ी देर में हम लोग समझने वाले हैं, ठीक है। आप देखोगे कि मोस्टली कैटलिस्ट डी ब्लॉक के होते हैं, और क्यों होते हैं? क्योंकि इनके अंदर मल्टीपल ऑक्सीडेशन स्टेट ये लोग शो कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास फॉर्मेशन ऑफ कलर्ड आयंस। तो यस, ये कलर्ड आयंस बनाते हैं, ठीक है ना। किसी के पास भी कोई भी अगर एलिमेंट है जिसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है तो उसका कॉम्प्लेक्स कलर्ड होगा। और क्यों कलर्ड होगा? Due to D D transition, है ना। आपसे कई बार पूछ लिया जाता है zinc, cadmium, mercury are colourless. अब मैं अगर बात करता हूँ जिंक, कैडमियम, मरकरी, जिंक की कॉन्फ़िगरेशन होती है थ्री डी टेन, कैडमियम की कॉन्फ़िगरेशन होती है फोर डी टेन, मरकरी की कॉन्फ़िगरेशन होती है फाइव डी टेन। इनका डी फुली फिल्ड है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है तो डी डी ट्रांजिशन नहीं हो सकता। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर डी डी ट्रांजिशन का मतलब क्या है? जैसे कि यहाँ पर डी के पास एक इलेक्ट्रॉन है, ये है डी में एक इलेक्ट्रॉन। अच्छा, इसको बोलते हैं बेटा जी हम लोग डी जनरेट डी ऑर्बिटल। क्या बोलते हैं इसको? Degenerate d orbital. Degenerate का मतलब क्या होता है? जिसमें डी ऑर्बिटल, डी के सभी ऑर्बिटल्स की एनर्जी सेम हो, है ना। फिर इसको क्लासीफाई कर सकते हैं टी टू जी ईजी में। अब ये इसके पास जैसी थोड़ी सी एनर्जी आएगी ये ऊपर जा सकता है, लोअर से हाइयर के तरफ, टी टू जी से ईजी की तरफ। इसी को बोला जाता है D D transition. F block के एलिमेंट में इसका नाम हो जाता है एफ एफ ट्रांजिशन, ठीक है। अब कौन, कौन सा कलर शो करेगा उसके लिए एक कलर व्हील होता है, इसे बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट्री कलर व्हील, है ना। कुछ इस तरह से होता है, विबग्योर याद होगा आपको, आई साइलेंट होता है, V B G Y O R, इनके ऐसे रिलेशन होते हैं कि वी का रिलेशन है वाई के साथ, आर का रिलेशन है जी के साथ, बी का रिलेशन है ओ के साथ। सॉरी फॉर बैकग्राउंड नॉइस, एकदम से बहुत ज़्यादा वॉइस आ गई। अगर कोई ब्लू कलर को एब्जॉर्ब कर रहा है तो वो ऑरेंज कलर को शो करेगा, अगर कोई वॉयलेट कलर को एब्जॉर्ब कर रहा है तो वो येलो कलर को शो करेगा, या फिर येलो को एब्जॉर्ब कर रहा है तो वॉयलेट को शो करेगा। ये हमारा कॉम्प्लीमेंट्री कलर व्हील का काम होता है बेटा जी। आगे मूव करते हैं ऑक्सीडेशन स्टेट, जो मैंने अभी बात की थी कि डी ब्लॉक के एलिमेंट जो होते हैं बहुत अच्छे कैटलिस्ट होते हैं। अभी variable of oxidation state show करते हैं प्लस टू से लेकर प्लस सेवन तक। अब इसका रीज़न क्या है, इतनी सारी ऑक्सीडेशन स्टेट ये क्यों शो करते हैं? क्योंकि बेटा इनका जो एन माइनस वन डी है, आपने देखा होगा डी ब्लॉक की configuration N minus one D N S, N S के इलेक्ट्रॉन और एन माइनस वन डी के इलेक्ट्रॉन वो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करते हैं। और वो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट क्यों करते हैं? क्योंकि इनका एनर्जी गैप बहुत कम होता है, तो दोनों के इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब देखो यार, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बहुत, सॉरी, ऑक्सीडेशन स्टेट बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करती है, बट आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हो कि पहले इलेक्ट्रॉन एस देगा, ठीक है, फिर डी इलेक्ट्रॉन एक एक करके देगा एंड डी पेयर इलेक्ट्रॉन नहीं देगा, पेयर्ड नहीं देगा। ये अपनी तरफ से बनाया गया रूल है, ये रूल कहीं पर लिखा नहीं गया, और आप देखोगे जनरली इससे हर एक आंसर हो जाता है। जैसे कि मैं आपसे पूछता हूँ कि बताओ यार, मैग्नीज की कॉन्फ़िगरेशन, मैग्नीज की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगी? मैग्नीज का आपको पता है A R eighteen four S two three D five. S में कितने इलेक्ट्रॉन है? दो, और डी में कितने इलेक्ट्रॉन है? फाइव है। हम्म, फाइव, ऐसे एक दो तीन चार पाँच। तो सबसे पहले इलेक्ट्रॉन कौन देगा? एस। डी अपने इलेक्ट्रॉन एक एक करके देगा, तो डी में पाँच इलेक्ट्रॉन है, plus three plus four plus five plus six plus seven. जैसे मैंने आपसे पूछ लिया कि बताओ यार, वेनेडियम है जिसका एटॉमिक नंबर होता है ट्वेंटी थ्री, इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगी? तो क्या होता है A R eighteen four S two three D three. ये हमारे पास एस है जिसमें कि दो इलेक्ट्रॉन है, और ये हमारे पास थ्री डी है जिसमें कि तीन इलेक्ट्रॉन है, एक दो तीन। सबसे पहले इलेक्ट्रॉन, सबसे पहले इलेक्ट्रॉन कौन देगा? एस, प्लस टू इलेक्ट्रॉन दे दिया। फिर डी अपने इलेक्ट्रॉन एक एक करके देगा, plus three plus four plus five. जैसे हम बात कर लेते हैं निकल की, निकल जिसका एटॉमिक नंबर ट्वेंटी एट है, कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगी इसकी? A R eighteen four S two three D eight. S में कितने इलेक्ट्रॉन है? दो, और डी में कितने हैं? आठ।
One two three four five six seven eight. सबसे पहले इलेक्ट्रॉन कौन देगा? एस, दो इलेक्ट्रॉन दे दे, और डी पेयर तो देगा नहीं, अनपेयर दे देगा, plus three plus four. But मैं अगेन बोल रहा हूँ बेटा, ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। जैसे कि आप देखो, scandium is the only transition element जो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं शो करता है, सिर्फ एक ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है प्लस थ्री। सर ये प्लस थ्री क्यों शो करता है? क्योंकि फिर इसके पास नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन आ जाएगी, ये है, है ना। Manganese show maximum number of oxidation state, osmium show plus eight oxidation state. अच्छा, थ्री डी में मैग्नीज शो करता है और डी ब्लॉक में ऑस्मियम शो करता है। Copper two positive is more stable than copper one positive. अब क्यों कॉपर टू पॉजिटिव ज़्यादा स्टेबल क्यों है? अगर देखा जाए तो कॉपर वन पॉजिटिव के पास डी टेन कॉन्फ़िगरेशन होगी। देखिए इट डिपेंड्स कि आप कहाँ पर इसकी स्टेबिलिटी चेक कर रहे हो। पानी में इसकी स्टेबिलिटी चेक की गई है तो पानी में स्टेबिलिटी चेक की जाती है on the basis of hydration enthalpy कि कौन ज़्यादा एनर्जी रिलीज करेगा। तो देखा गया कॉपर टू पॉजिटिव ज़्यादा एनर्जी रिलीज करता है as compare to copper one positive, that's why copper two positive ज़्यादा स्टेबल है इन एक्वा सोल्यूशन। ठीक है, कॉपर वन पॉजिटिव को जैसे पानी में डालोगे ब्रेक डाउन हो जाता है सी यू टू पॉजिटिव में सी यू में। इसको बोलते हैं डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन। क्या होती है डिस्प्रपोर्शनेशन? जब एक ही एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट इंक्रीज भी करती है और सेम एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट डिक्रीज भी करती है। आगे मूव करते हैं। सबसे ज़्यादा जो ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है, हायर ऑक्सीडेशन स्टेट तक लेके जाता है एलिमेंट को, वो ऑक्सीजन है। फ्लोरीन भी है बट ज़्यादा ऑक्सीजन है। ऑक्सीजन फ्लोरीन क्यों हायर ऑक्सीडेशन स्टेट तक लेके जाते हैं? क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है जो मजबूर कर देते हैं इलेक्ट्रॉन देने पे। अब दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं कि ऑक्सीजन क्यों हायर ऑक्सीडेशन स्टेट तक लेके जाता है? क्योंकि ऑक्सीजन मल्टीपल बॉन्ड बनाता है, फ्लोरीन सिंगल बॉन्ड बनाता है, ये एक रीजन है। आगे मूव करते हैं, oxide formation. Many of D block element form oxide of different type because of the presence of many different oxidation state. अच्छा याद रखिए, एसिडिक करैक्टर हमेशा बढ़ता है जब ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ती है, आयनिक करैक्टर बढ़ता है जब ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ती है। जैसे मैं आपसे पूछता हूं एम एन ओ और M N two O seven में कौन ज़्यादा एसिडिक है, तो आप इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालोगे। इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू है और इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सेवन है। तो आंसर आपको मिल गया होगा कि मैग्नीज जो plus seven oxidation state show कर रहा है वो ज़्यादा एसिडिक होने वाला है। तो चलिए बात स्टार्ट करते हैं कि एफ ब्लॉक एलिमेंट्स किसे कहा जाता है। जिस तरह से हमने डी ब्लॉक एलिमेंट्स को डिफाइन किया है, those elements in which last electron enters in d orbital, similarly हम लोग बोल सकते हैं अगर आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करोगे, अगर किसी का लास्ट इलेक्ट्रॉन एंटर कर रहा है एफ ऑर्बिटल के अंदर, और शेल कौन सी होगी, प्री पेनल्टीमेट या फिर एंटी पेनल्टीमेट। एक होती है वैलेंस शेल जो आउटर मोस्ट शेल होती है, एक होती है पेनल्टीमेट जो लास्ट से एक पहले होती है, एक होती है प्री पेनल्टीमेट या एंटी पेनल्टीमेट जो लास्ट से दो कम होती है, उसे हम लोग एफ ब्लॉक एलिमेंट्स बोलेंगे। और एफ ब्लॉक एलिमेंट्स का दूसरा नाम क्या होता है बेटा, इनर ट्रांजिशन एलिमेंट बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि एक्चुअल में डी ब्लॉक के अंदर होते हैं। डी का नाम ट्रांजिशन है और ये ट्रांजिशन के अंदर है, है ना, इवन ट्रांजिशन से पहले है, है ना। एन माइनस वन डी होता है, इसे ट्रांजिशन बोलते हैं। एन माइनस टू एफ होता है जो ट्रांजिशन के भी अंदर है, ट्रांजिशन से भी अंदर की तरफ है, उसे हम लोग क्या बोलेंगे, इनर ट्रांजिशन एलिमेंट हम लोग बोल सकते हैं।
क्लियर है बात? अगर हम बात करते हैं इनकी जनरल कॉन्फ़िगरेशन की, याद रखिए क्योंकि इससे रिलेटेड कई बार क्वेश्चन बन जाते हैं। एन एस में दो इलेक्ट्रॉन फिक्स हैं, N minus one D zero two one, N minus two F one two fourteen. अब बहुत सारे बच्चों के माइंड में क्वेश्चन आएगा सर डी में तो वन टू टेन होते हैं, बट आप जीरो टू वन क्यों लिख रहे हो? देखो बेटा, इसका सिंपल सा रीज़न ये है कि जैसे ये हमारे पास है, अ, पीरियोडिक टेबल। अगर आप पीरियोडिक टेबल में देखो तो एक्चुअल में एफ ब्लॉक यहाँ पर है, यहाँ पर अगर आप देखोगे यहाँ पर एक एलिमेंट है लेंथेनम जिसका एटॉमिक नंबर है 57 और 57 के बाद 58 होना चाहिए, बट ये जो हाफनियम एलिमेंट है इसका एटॉमिक नंबर 72 है क्योंकि इसमें 14 का गैप आ गया। यहाँ पर एफ ब्लॉक है। अब एफ ब्लॉक से पहले एस के दो एलिमेंट आए हैं और डी का सिर्फ एक ही एलिमेंट आ पाया। That's why जब भी हम एफ की कॉन्फ़िगरेशन करते हैं तो हम यही लिख सकते हैं कि एस में दो होता है और डी में जीरो से एक होता है। कई बार वो एक इलेक्ट्रॉन भी हम लोग छीन लेते हैं। यही अगले एलिमेंट में भी है, जैसे इसे बोलते हैं फोर एफ सीरीज, इसे बोलते हैं हम लोग फाइव एफ सीरीज, है ना। फोर एफ का दूसरा नाम होता है लैंथेनॉइड सीरीज और इसका दूसरा नाम होता है एक्टिनॉइड सीरीज। ठीक है बेटा, इससे पहले एस के दो आएंगे और डी का एक ही आ पाता है। इसी वजह से हम लोग कॉन्फ़िगरेशन में वो लिखते हैं जो मैंने आपको अभी बताया कि, अ, एस में दो, डी में जीरो से एक और एफ में कितने जाएंगे, वन टू फोर्टीन जाएंगे। ये हमारे पास दो सीरीज़ हैं, इसका नाम लैंथेनॉइड सीरीज़ होता है, इसका नाम एक्टिनॉइड सीरीज़ होता है। बाकी बड़ी बड़ी सी इनको याद रखने की ट्रिक है, मैं, अ, रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग कमेंट सेक्शन में बताओ आपको कौन सी ट्रिक आती है या कौन सी अच्छी लगती है। ठीक है, अब देखिए सबसे पहले हम थोड़ा सा लैंथेनॉइड सीरीज़ के बारे में बात कर लेते हैं। लैंथेनॉइड सीरीज़ की जो मोस्ट कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट है वो है प्लस थ्री, बट साथ साथ ये plus two and plus four भी शो करते हैं। अब यहाँ से जो सबसे फेमस क्वेश्चन बनता है वो है लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन। कॉन्ट्रैक्शन का मतलब होता है घटना, है ना। बार बार मैं हाइपोथेटिकली एग्जांपल दे रहा हूँ, मान के चलो कि तुम्हारे भारत सर डाइट फॉलो करते हैं बढ़िया वाली, है ना, कैलोरी डेफिसिट वाली, जिसमें कम खाना होगा और बर्निंग ज़्यादा होगी, और रेगुलर जिम जाते हैं, तो धीरे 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 थोड़ा सा वेट जो है लूज़ करने लगेंगे, थोड़ा सा फैट जो है लूज़ करने लगेंगे। यही होती है कॉन्ट्रैक्शन। कॉन्ट्रैक्शन का मतलब होता है घटना, श्रिंक करना। जब देखा गया कि जो लैंथेनॉइड्स हैं, फोर एफ के एलिमेंट्स हैं, उनका साइज जब हम लेफ्ट राइट जाते हैं थोड़ा थोड़ा रेगुलरली डिक्रीज करता है। थ्री डी में रेगुलर डिक्रीज नहीं था, पहले डिक्रीज था, फिर सेम था और फिर इंक्रीज था, बट इसमें रेगुलर डिक्रीज है। इस रेगुलर डिक्रीज को ही हम लोग क्या बोलते हैं, lanthanoid contraction. The regular decrease in the atomic and ionic radii of lanthanoid with the increase in atomic number from left right in lanthanoid series is called lanthanoid contraction. बड़े अजीब से वर्ड हैं, सिंपल लिखो, as we move from left to right in, uh, 4F series, atomic radii of lanthanoids decreases regularly and this regular decrease is known as lanthanoid contraction. अब इसका कॉज क्या है, रीजन क्या है? देखो लेफ्ट राइट जाते हुए इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है, और दूसरी बात जो एफ की शेप होती है वो डिफ्यूज शेप होती है, बहुत बड़ा सा एफ सब शेल होता है और अजीब सी शेप होती है, जिसकी वजह से इसका स्क्रीनिंग इफेक्ट कभी अच्छा नहीं होता, पुअर स्क्रीनिंग इफेक्ट होता है, या फिर कह लीजिए पुअर शील्डिंग इफेक्ट होता है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन बार बार अंदर की तरफ अट्रैक्ट होते रहते हैं और साइज जो है घटता रहता है। ठीक है, ये इसका कॉज हुआ। अब कई बार आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि इसके कंसिक्वेंसेज क्या हुए, परिणाम क्या हुए। सबसे पहला परिणाम तो यही हुआ बेटा, the separation of lanthanoid is difficult as there is very little difference in their size due to which they have similar chemical properties.
अब लेंथेनॉइड का साइज डिक्रीज कर रहा है बट वो थोड़ा थोड़ा डिक्रीज है, लगभग लगभग साइज सेम होता है। अब साइज पे ही मैक्सिमम प्रॉपर्टी डिपेंड करती है, तो जिसकी वजह से इनकी प्रॉपर्टीज भी लगभग सेम हुई, और जब प्रॉपर्टी सेम हुई तो इनको सेपरेट करना बहुत मुश्किल हो गया। आगे मूव करते हैं, basic strength of hydroxide decreases from left right. अब लेफ्ट राइट में कैसे, जैसे लेंथेनम हाइड्रोक्साइड है, है ना, यहाँ पर सीरियम हाइड्रोक्साइड है, यहाँ पर लास्ट में लुटेटियम हाइड्रोक्साइड आएगा। जब हम लेफ्ट राइट जाएंगे तो बेसिक स्ट्रेंथ जो है बेटा वो डिक्रीज करती है। बेसिक स्ट्रेंथ का मतलब क्या है कि कौन आसानी से OH को रिलीज करेगा। लेंथेनम OH को सबसे इजीली रिलीज कर सकता है, लुटेटियम नहीं। रीजन जितना साइज स्मॉल होता है बॉन्ड स्ट्रॉन्ग होता है, और जब बॉन्ड स्ट्रॉन्ग होगा तो उसको रिलीज करना मुश्किल हो जाता है। तो L A O H three एक बढ़िया बेस है, L U O H three एक वीक बेस है। लेफ्ट राइट जाते हुए बेसिक स्ट्रेंथ घटती है। अगली बात है कोवेलेंट करेक्टर ऑफ हाइड्रोक्साइड वो इंक्रीज करता है, वो बेसिक स्ट्रेंथ का उल्टा है। अगली बात है the size of third transition series elements is similar with the second transition series element. ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। थर्ड ट्रांजिशन सीरीज का मतलब है फाइव डी और फोर डी। देखो ट्रेंड तो ये होता है कि जब हम टॉप टू बॉटम जाते हैं तो साइज बढ़ता है, यानी कि फाइव डी वालों का साइज बढ़ना चाहिए, बट यहाँ पर क्या आ गई, लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन आ गई, जिसकी वजह से फोर डी और फाइव डी का जो साइज है वो सिमिलर हो गया। इवन जिरकोनियम एंड होफनियम जो है, आ, मैं बात करूं बेटा जी, था क्या, साइज बढ़ना चाहिए था, ठीक है, बट होता क्या है, इनका जो साइज होता है वो ऑलमोस्ट सेम होता है। इनको ट्विंस बोलते हैं क्योंकि इनकी प्रॉपर्टीज भी सेम हो जाती हैं, और वो क्यों सेम हो जाती हैं, लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन की वजह से। ये लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन दिख रहा होगा आपको, साइज जो है डिक्रीज कर रहा है। इनकी हम, हम बात कर लेते हैं यूजेस की। ग्लास इंडस्ट्री के अंदर इनका यूज़ किया जाता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के रूप में यूज़ किया जाता है, और अलोए बनाने में के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। मिश मेटल बनाने में इसका यूज़ किया है। मिश मेटल एक फेमस अलोए है जिसमें आपको लेंथेनॉइड, आयरन, सल्फर और ट्रेसेस में मिलता है कार्बन, कैल्शियम, एल्यूमिनियम। आगे मूव करते हैं एक्टिनोइड्स। जैसे फोर एफ सीरीज होती है वैसे नेक्स्ट सीरीज हमारे पास फाइव एफ होती है। These are the elements in which last electron filled in five F orbital, और ये सब के सब जो है रेडियो एक्टिव होते हैं। फोर्टीन एलिमेंट्स है, सारे के सारे रेडियो एक्टिव हैं। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो seven S two, six D zero two one, five F में वन टू फोर्टीन जाते हैं, है ना। और इनकी इस में आपको इरेगुलरिटीज बहुत ज़्यादा मिलती हैं कॉन्फ़िगरेशन के अंदर, और कहीं भी इरेगुलरिटी आपको देखने को मिलेगी तो बेटा इसका रीज़न यही है कि स्टेबिलिटी आ जाती है। स्टेबिलिटी कौन कौन सी, एफ फोर्टीन बहुत स्टेबल है, एफ सेवन बहुत स्टेबल है, एफ जीरो बहुत स्टेबल है। तो हर कोई एलिमेंट कोशिश करता है यार हम थोड़ा ना स्टेबिलिटी की तरफ बढ़े, तो इस वजह से इरेगुलरिटी आपको देखने को मिलेगी। अगला क्वेश्चन आप लोगों से पूछ लिया जाता है सिमिलरिटीज क्या है लेंथेनॉइड एंड एक्टिनोइड्स के बीच में। दोनों की जो मोस्ट कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट है वो प्लस थ्री है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव है एंड हाईली रिएक्टिव होते हैं। और जिस तरह से लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन है उसी तरह से एक्टिनॉइड कॉन्ट्रैक्शन भी होती है। क्लियर। अब ये तो ही सिमिलरिटी की बात। अब आपसे कई बार पूछ लिया जाता है डिफरेंस क्या है। देखो यार लेंथेनॉइड प्लस थ्री के अलावा plus two and plus four oxidation state show करते हैं। एक्टिनॉइड प्लस थ्री के अलावा plus two, plus four, plus five, plus six, plus seven तक शो करते हैं। अब माइंड में क्वेश्चन आएगा सर ये इतनी हाई ऑक्सीडेशन स्टेट क्यों शो कर रहे हैं। देखो बेटा इसका सिंपल से रीजन यही है कि जो हमारे एक्टिनोइड्स हैं, एक्टिनोइड में आपको दिखा होगा seven S, six d and five F, इनमें एनर्जी गैप बहुत कम होता है, और जब इनमें एनर्जी गैप बहुत कम है तो सबके इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करते हैं, और जब भी सबके इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करेंगे तो आपको एक वेरिएबल और हाई ऑक्सीडेशन स्टेट देखने को मिलेगी। सेम हम, हमने डी में भी किया था। क्लियर है। They have poor shielding effect और इनका शील्डिंग इफेक्ट उससे भी पुअर होता है। ठीक है, तो लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन में साइज घटता है, एक्टिनॉइड में और भी ज़्यादा घटता है। दे आर पैरामैग्नेटिक और इनके पैरामैग्नेटिक करैक्टर को ईजिली एक्सप्लेन किया जा सकता है। ये भी पैरामैग्नेटिक होते हैं बट इनको ईजिली एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता क्योंकि सारे के सारे रेडियोएक्टिव हैं। रेडियोएक्टिव एलिमेंट्स के बारे में बहुत ज़्यादा स्टडी नहीं हो सकती है। ये नॉन रेडियोएक्टिव है, इनमें सिर्फ एक ही एलिमेंट होता है जो रेडियोएक्टिव होता है, दैट इज पीएम, प्रोमीथियम। ये सारे के सारे रेडियोएक्टिव हैं। ठीक है, ये ज़्यादा कॉम्प्लेक्स बनाते हैं और ये कम नंबर ऑफ कॉम्प्लेक्स फॉर्म करते हैं बेटा। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कंपाउंड्स ऑफ ट्रांजिशन एलिमेंट। बहुत सारे कंपाउंड्स होते हैं बेटा, बट हमारे सिलेबस में जो हमने पढ़ने हैं वो दो कंपाउंड्स के बारे में पढ़ना है। One is K two C R two O seven potassium dichromate and second is K M N O four potassium permanganate. तो सबसे पहले हम बात करते हैं पोटेशियम डाइक्रोमेट की। पोटेशियम डाइक्रोमेट को बनाया किससे जाता है? क्रोमाइट ओर से इसको बनाया जाता है, जिसका फॉर्मूला होता है बेटा F E C R two O four. इसे फेरोक्रोम भी हम लोग बोल देते हैं। इसकी प्रिपरेशन में आपको तीन स्टेप देखने को मिलते हैं। सबसे पहले स्टेप में हम लोग फेरोक्रोमेट को कन्वर्ट करते हैं सोडियम क्रोमेट में, दूसरे स्टेप में हम सोडियम क्रोमेट को कन्वर्ट करते हैं सोडियम डाइक्रोमेट में, और तीसरे स्टेप में हम सोडियम डाइक्रोमेट को कन्वर्ट करते हैं पोटेशियम डाइक्रोमेट में। सबसे पहले हमारे पास फेरोक्रोमेट है F E C R two O four, उसको हम लोग ट्रीट करेंगे with base in the presence of air, तो हमारे पास क्या बन जाएगा? सोडियम क्रोमेट, जो कि येलो कलर का कंपाउंड होता है N A two C R O four, साथ में बन जाता है F E two O three C O two. ठीक है, सी ओ टू नहीं बनेगा भाई इस केस में, इस केस में बनने वाला है साथ में वाटर, वाटर एंड वाटर के कितने मॉलिक्यूल बनेंगे? Eight times of water molecule. ठीक है, अगली बात आ जाती है स्टेप नंबर टू हमारे पास है सोडियम क्रोमेट को सोडियम डाइक्रोमेट में कन्वर्ट करना है। कभी भी क्रोमेट से डाइक्रोमेट बनाना है तो उसकी रिएक्शन हम लोग करवाएंगे विद एसिड। तो ये हमारे पास क्या है, सोडियम क्रोमेट है N A two C R O four, इसको हमने एच सी एल के साथ ट्रीट किया तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा N A two C R two O seven, जो कि एक ऑरेंज कलर का कंपाउंड है। बाजू में क्या बनेगा, एन ए सी एल बन जाएगा एंड वाटर बन जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है लास्ट स्टेप, जो कि क्या है, जब हम सोडियम डाइक्रोमेट को पोटेशियम डाइक्रोमेट में कन्वर्ट करेंगे तो ऑब्वियसली हम उसकी रिएक्शन कराएंगे किसी पोटेशियम के कंपाउंड के साथ। हमने इसकी रिएक्शन के सी एल के साथ कराई तो एन ए की जगह पर के चला गया और ये हमारे पास क्या बन गया, K two C R two O seven. मैं एक काम करता हूँ, मैं इसको सिंपल वे में समझाता हूँ। सबसे पहले हमारे पास फेरोक्रोमेट होगा, फेरोक्रोमेट का formula F E C R two O four, इसको हम सोडियम क्रोमेट में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो इसकी रिएक्शन हम लोग करवाएंगे एन ए एच और पहला स्टेप ओ टू की प्रेजेंस में, तो ये हमारे पास बन जाएगा N A two C R O four. ये हमारे पास है सोडियम क्रोमेट। क्रोमेट से डाइक्रोमेट बनाना है तो हम इसकी रिएक्शन कराएंगे with acid, H two S O four हो सकता है, एच सी एल भी हो सकता है, तो ये हमारे पास बन जाएगा N A two C R two O seven. अब सोडियम डाइक्रोमेट से पोटेशियम डाइक्रोमेट बनाना है तो इसकी रिएक्शन हम लोगों ने करा दी के सी एल के साथ, तो ये हमारे पास बन जाएगा K two C R two O seven. ये था बेटा जी सिंपल सा इसका प्रिपरेशन। आगे बाकी मैंने इस स्पेसिफिक टॉपिक पे एक अलग से वीडियो बना रखी है, कोशिश करूंगा लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप डिटेल में भी इसको देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और आ जाते हैं इससे क्वेश्चन।
तो chromate and dichromates are interconvertible. अगर आपके पास डाइक्रोमेट है, डाइक्रोमेट से क्रोमेट बनाना है तो आप बेस डाल दो, और अगर आपको क्रोमेट से डाइक्रोमेट बनाना है, अभी बताया था, तो आप क्या डाल दोगे, एसिड डाल दोगे। कई बार आपसे पीएच से रिलेटेड बात पूछ ली जाती है। देखिए एसिड डाल रहे हो तो, तो जो पीएच है वो लेस देन सेवन है, और क्योंकि यहाँ पर बेस डाल रहे हो तो जो पीएच है वो मोर देन सेवन होगा। स्ट्रक्चर की बात करें भैया, कुछ इस तरह का इनका स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ मैं आप लोगों को क्लियर करता चलूँ कि इसमें दोनों में ही केसेस में, अ, क्रोमियम की जो ऑक्सीडेशन स्टेट बनेगी वो सिक्स बनेगी। अब इसका कलर येलो है, इसका कलर ऑरेंज है, और हमने ब-, अब ऑक्सीडेशन स्टेट अगर प्लस सिक्स बनेगी क्रोमियम पे, अगर आप प्लस सिक्स चार्ज कर दो तो इसके पास जीरो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे। तो बड़ा फेमस क्वेश्चन अब बनता है, हम तो ये लिख के आए हैं कि जिसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे वो डी डी ट्रांजिशन शो करेगा और, अ, वही कलर होगा, बट इन दोनों में से किसी के पास भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, स्टिल दे आर कलर्ड। तो ऐसे केसेस में कि आपको पता है कि यार ये कंपाउंड कलर है बट अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो यहाँ पर आप लोग क्या करोगे, C T L M, charge transfer from ligand to metal, charge transfer from ligand to metal theory लगी है इसमें, charge transfer from ligand to metal theory लगी है, इसकी वजह से ये जो है, अ, कंपाउंड जो है कलर्ड हुआ है। क्लियर है। प्रॉपर्टीज की बात करें, ऑरेंज रेड क्रिस्टल होते हैं, मॉडरेटली सोल्यूबल है इन कोल्ड वाटर बट बढ़िया सोल्यूबल है इन हॉट वाटर। गर्म करेंगे तो क्या हो जाएगा, पोटेशियम डाइक्रोमेट कन्वर्ट हो जाएगा क्रोमेट के अंदर, है ना, साथ में C R two O three and water बन जाएगा। अगर आप इस पर बेस डालोगे, अ, भैया अभी मैंने बताया कि अगर डाइक्रोमेट पे बेस डालोगे तो वो क्रोमेट बन जाएगा K two C R O four, ठीक है। और अगर आप क्रोमेट पे एसिड डालोगे तो बन जाएगा K two C R two O seven. आगे मूव करते हैं, तो ये एक बहुत बढ़िया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, बहुत बढ़िया। पोटेशियम डाइक्रोमेट यूज किया जाता है अदर कंपाउंड्स की ऑक्सीडेशन के लिए। इसकी मॉलिक्यूलर रिएक्शन देख लेते हैं। अच्छा, एसिडिक मीडियम में एक बढ़िया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है ये, ये हमारे पास है K two C R two seven. आपने यहाँ पर एसिड डाला तो ये हमारे पास क्या बन गया, K two S O four, C R two S O four thrice, four H two and three O. ये तीन ऑक्सीजन जो रिलीज हुए हैं इन्हीं का यूज किया जाता है फॉर द ऑक्सीडेशन। ये पॉसिबल है तुम्हें समझ में ना आई हो तो इसकी आयनिक रिएक्शन याद रख लो। आयनिक रिएक्शन ईजी है और मोस्टली जगह पर आप आयनिक रिएक्शन का ही यूज करते हो। तो यहाँ पर ये हमारे पास है dichromate ion C R two O seven two negative. तो बेटा जी इसके बाद क्या करोगे आप, देखो, अ, यहाँ पर क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सिक्स है, प्लस सिक्स के अलावा क्रोमियम की जो second most stable oxidation state है वो प्लस थ्री है, तो ये कन्वर्ट होगा प्लस थ्री के अंदर, ठीक है। अब अगली बात, मतलब अब प्लस सिक्स से प्लस थ्री में कन्वर्ट हुआ तो तीन इलेक्ट्रॉन का गेन किया होगा, बट क्योंकि यहाँ पर दो क्रोमियम है, सो सॉरी, अ, शायद हम बहुत आगे आ गए, हम्म, हम्म, क्योंकि यहाँ पर दो क्रोमियम है, एक क्रोमियम प्लस तीन इलेक्ट्रॉन लेगा तो दो कितने लेंगे, सिक्स इलेक्ट्रॉन्स लेंगे, ठीक है। अच्छा, सात ऑक्सीजन है, इनको उड़ाने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पर फोर्टीन एच पॉजिटिव कर सकते हैं, तो ये क्या बन जाएगा, सेवन एच टू ओ। ये याद रख लेना, हर जगह पर आपने इस रिएक्शन को चिपकाना है। सर समझ में नहीं आया, दो मिनट रुको, अभी समझाता हूँ सिंपल वे में। अच्छा, ये क्या कर सकता है, अब बेटा ये आपने ये याद रखना है कि ये आई नेगेटिव को कन्वर्ट कर सकता है आई टू में, एफ ई टू पॉजिटिव जिसे फेरस बोलते हैं, एफ ई टू पॉजिटिव को कन्वर्ट कर सकता है एफ ई थ्री पॉजिटिव जो कि फेरिक है, एस टू एस को कन्वर्ट कर सकता है एस में, S O three two negative को कन्वर्ट कर सकता है S O four two negative में, एस ओ टू को कन्वर्ट कर सकता है एस टू एस ओ फोर में। अगर कोई एक्स नेगेटिव है, कोई भी हैलाइड है तो उसको हैलोजन में, एस एन टू पॉजिटिव को कन्वर्ट कर सकता है एस एन फोर पॉजिटिव में, इथाइल अल्कोहल से एल्डिहाइड बना सकता है और उससे फर्दर कार्बोक्सिलिक एसिड भी बना सकता है, एसिटिक एसिड या इथेनोइक एसिड भी बना सकता है। अब जैसे मैं एक रिएक्शन बता, पेपर में आपसे क्या पूछ लिया जाएगा कि एफ ई टू पॉजिटिव को अगर ट्रीट किया जाए acidic, acidified solution of K two C R two seven तो क्या होगा, तो बताइए भाई। तो हमारे पास C R two O seven two negative है, पहली बात तो ये है ना। अब सात ऑक्सीजन है, उनको उड़ाने के लिए हमें फोर्टीन एच पॉजिटिव की जरूरत पड़ेगी और छः इलेक्ट्रॉन का गेन होगा, तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, two C R three positive and plus में, अ, यहाँ पर बन जाएगा सेवन एच टू। अब एफ ई टू पॉजिटिव आपको पता है कि एफ ई टू पॉजिटिव किस में कन्वर्ट होता है, F E two positive convert होता है एफ ई थ्री पॉजिटिव में, और यहाँ पर ये एक इलेक्ट्रॉन देगा। कभी भी रिएक्शन बैलेंस करके लिखनी होती है, इलेक्ट्रॉन नहीं शो होने चाहिए, तो इलेक्ट्रॉन को खत्म करने के लिए हम इसको सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा भैया, अभी हमारे पास सिक्स इलेक्ट्रॉन से सिक्स इलेक्ट्रॉन कैंसिल, यहाँ पर क्या हो जाएगा C R two O seven two negative plus fourteen H positive plus six F E two positive gives two C R three positive plus six F E three positive plus seven H two. इस तरह से लिखी जा सकती है, कोई भी रिएक्शन लिख सकते हो। अब इसी की तरह एक इंपॉर्टेंट कंपाउंड आ जाता है पोटेशियम परमैंगनेट के एम एन ओ फोर। ये थोड़ा वॉयलेट कलर का कंपाउंड है, अ, कह लीजिए डार्क वॉयलेट होता है, जब पानी में डालते हैं लाइट पिंकिश कलर में कन्वर्ट हो जाता है। इसको बनाया जाता है फ्रॉम पायरोलुसाइट। पायरोलुसाइट क्या होता है, ओर ऑफ मैग्नीज होता है, एम एन ओ टू होता है। इसकी प्रिपरेशन में दो स्टेप हैं। सबसे पहले पायरोलुसाइट से हम पोटेशियम मैग्नेट बनाते हैं और फिर पोटेशियम मैग्नेट से हम लोग पोटेशियम परमैंगनेट बनाते हैं। तो स्टार्टिंग इसकी भी सेम है कि हमारे पास पायरोलुसाइट है, के ओ एच के साथ ट्रीट किया एयर में, तो ये हमारे पास बन गया K two M N O four and water, dark green होता है ये। अब इसको हम ट्रीट कर सकते हैं सी एल टू के साथ, के एम एन ओ फोर बन गया। मैं इसको सिंपल वे में समझाता हूँ इस रिएक्शन को, सो that कि आपको इजीली समझ में आए। सबसे पहले हमारे पास है एम एन ओ टू, इससे पोटेशियम वाला कंपाउंड बनाना है तो के ओ एच के साथ आप लोगों ने इसको ट्रीट कर दिया। पहला स्टेप एयर की प्रेजेंस में होता है। तो ये हमारे पास क्या बन गया, के टू, ये एम एन ओ टू है, ये बन गया K two M N O four. इसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं, दैट्स वाई डार्क ग्रीन है। आ, इसके बाद आप लोग इसको ट्रीट कर दोगे विद सी एल टू, तो ये बन जाएगा हमारे पास K M N O four. Clear है बेटा, ये पोटेशियम परमैंगनेट है, इसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है। ये क्यों, अच्छा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कैसे पता लगेगा, ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लोगे, है ना। ऑक्सीडेशन स्टेट जब निकाल लोगे तो एम एन पे प्लस सेवन चार्ज आएगा, जीरो इलेक्ट्रॉन आपको दिखेंगे, बट स्टिल ये कलर्ड होगा। कलर्ड क्यों होगा, अगर किसी के पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है स्टिल वो कलर्ड है, तो इसका सिंपल सा रीजन होता है charge transfer from ligand to metal. Clear है, आगे मूव करते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास एक्शन ऑफ हीट। तो इसका भी सेम है, जैसे पोटेशियम डाइक्रोमेट को गर्म करते थे तो वो किसमें, क्रोमेट में कन्वर्ट होता था, तो ये भी अपने प्रीवियस कंपाउंड में कन्वर्ट होता है। के एम एन ओ फोर का प्रीवियस कंपाउंड क्या है, K two M N O four, M N O two and O two. ये एक तरह से बेटा डिसप्रपोर्शनेशन रिएक्शन है। डिसप्रपोर्शनेशन रिएक्शन, मैग्नीज की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगी भाई, इसमें कुछ नहीं होगी, ये सिंपल है, डिसप्रपोर्शनेशन नहीं है। आगे मूव करते हैं, एसिडिक मीडियम में जब आप इसको डालोगे, के एम एन ओ फोर को एच टू एस ओ फोर के साथ ट्रीट करोगे, K two S O four, M N S O four, three H two and five oxygen. ये रिएक्शन याद रख लीजिए, याद रख सकते हो तो, वरना सिंपल वे में बताता हूँ। आयनिक रिएक्शन याद रख लो, M N O four negative है, ये हमारे पास है परमैंगनेट आयन। अब चार ऑक्सीजन को उड़ाने के लिए एट एच पॉजिटिव लेंगे। अच्छा, यहाँ पर मैग्नीज की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस सेवन है, प्लस सेवन के अलावा इसकी जो फेमस ऑक्सीडेशन स्टेट होती है स्टेबल, वो होती है प्लस टू।
तो कितने इलेक्ट्रॉन का डिफरेंस है? 5 इलेक्ट्रॉन का। मोनो सिंगल सिंगल ही थे, वो डबल थे, दैट्स वाई हमें डबल इलेक्ट्रॉन करने पड़े थे। और बाकी प्लस में क्या बन जाएगा? फोर एच टू। ये इसकी आयनिक रिएक्शन हो गई। अब ये एक बढ़िया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और लगभग जितनी रिएक्शन वो करता है उतनी रिएक्शन ये करता है, इवन उससे ज़्यादा ही करता है, ठीक है। ज़्यादा कौन कौन सी? एफ ई टू पॉजिटिव से F E three positive, H two S से एस, ऑक्सैलिक एसिड से कार्बन डाइऑक्साइड, एस ओ टू से एच टू एस ओ फोर। अच्छा, एस ओ जैसा कुछ भी आ जाए, सल्फर के साथ ऑक्सीजन कुछ भी आ जाए, तो इन दी एंड वो सल्फेट में कन्वर्ट होगा दोनों केसेस में। आई नेगेटिव से क्या बन जाता है? I two, H two O two से क्या बन जाता है? O two. अच्छा, पोटेशियम परमैंगनेट की अच्छी बात क्या है कि ये हर एक मीडियम में एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। जैसे पोटेशियम डाइक्रोमेट सिर्फ एसिडिक मीडियम में ऑक्सीडाइजिंग एजेंट था, हमने सिर्फ एक रिएक्शन पढ़ी थी आ, कि हाँ एसिडिक मीडियम में बड़े ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, बट ये एसिडिक मीडियम में भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, बेसिक मीडियम में भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है एंड न्यूट्रल मीडियम में भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ठीक है। जैसे कि हमने इसको न्यूट्रल मीडियम में लिया, M N O four negative, two H two O, three electron, ये क्या बन जाएगा? M N O two. कुछ खास रिएक्शन देख लीजिए क्या कर सकता है ये। एच टू एस से बना सकता है S sulphur, M N S O four से बना सकता है M N O two, H, N A two S two O three इसे बोलते हैं थायो सल्फेट से बना सकता है sulphate, N A two S O four. अच्छा, एक रिएक्शन होती है बेटा जो आपको इसके खास अल्कलाइन मीडियम में ही देखने को मिलेगी, वो है कि ये आई नेगेटिव से आयोडेट बना सकता है। क्या बना सकता है? आयोडेट। ये रिएक्शन हम आगे पढ़ेंगे, डोंट वरी। अब इसके स्ट्रक्चर की बात करें, स्ट्रक्चर इसका भी लगभग सेम ही होता है, जैसे वहाँ पर आपको टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर दिख रहे थे, इधर भी टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर ही है। जैसे M N O four two negative, इसे बोलते हैं मैग्नेटाइन, है ना। ये एम एन है, यहाँ पर double bond O, double bond O, oxygen पे नेगेटिव, ऑक्सीजन पे नेगेटिव, और एक है M N O four negative जिसका कलर पर्पल, डार्क वायलेट जिसको मैं बोल रहा हूँ, M N double bond O, double bond O, double bond O, oxygen negative. ये किस वजह से कलर है? डी डी ट्रांजिशन की वजह से। और ये किस वजह से कलर है? Charge transfer from ligand to metal. Clear है बेटा? तो यही इसकी प्रॉपर्टीज थी। अब कुछ क्वेश्चंस करेंगे और ज़्यादा आपको ये चैप्टर समझ में आने। तो चलिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ट्राई करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, silver atom has completely filled d orbital in its ground state, how can you say that it is a transition element. अब देखिए, आप लोगों ने जब डी ब्लॉक एलिमेंट स्टार्ट किया था तो आप लोगों ने बोला था कि डी ब्लॉक एलिमेंट्स को ट्रांजिशन एलिमेंट बोला जाता है because they have partially filled d orbital. But कुछ एलिमेंट थे लाइक जिंक, कैडमियम, मरकरी, उनको ट्रांजिशन कंसीडर नहीं किया जाता क्यों? Because they have fully filled d orbital. अब सिल्वर जो है इसके पास डी टेन है, बट इसको स्टिल ट्रांजिशन कंसीडर किया जाता है, क्यों? Silver in its plus one oxidate exhibit four D ten configuration, but in some compound it also show plus two oxidation state. बेटा पार्शियली फिल्ड डी ऑर्बिटल होना चाहिए, चाहे ग्राउंड स्टेट में हो चाहे किसी स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट में हो, ठीक है। तो इसकी प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में देखा गया कि इसके पास फोर डी नाइन हो जाता है, डी में नो है, यानी कि इसके पास पार्शियली फिल्ड डी ऑर्बिटल और पार्शियली फिल्ड डी ऑर्बिटल है तो हम बोल देंगे कि ये हमारे पास ट्रांजिशन एलिमेंट है। अगला है write down the electronic configuration of C R three positive, copper one positive, C O two positive. ये हो सकता है, बहुत ईजी सा क्वेश्चन है। जैसे क्रोमियम की बात करता हूँ, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, क्रोमियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है 24, कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगी A R eighteen, four S one, three D five. अब क्रोमियम मैंने कर दिया थ्री प्लस, थ्री प्लस का मतलब होता है थ्री माइनस, माइनस कहाँ से होगा, पहले फोर एस जीरो और थ्री डी, तीन इलेक्ट्रॉन निकालने हैं ना, तो, अ, थ्री डी हो जाएगा थ्री। इस तरह से आप किसी की भी कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हो। जैसे कॉपर वन पॉजिटिव है, एस में से एक चला जाएगा, को-, कोबाल्ट टू पॉजिटिव है, एस में से दो चले जाएंगे, एम एन टू पॉजिटिव है तो अगेन एस में से दो इलेक्ट्रॉन चले जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, which transition metal of the three D series exhibit the largest number of oxidation state and why. Three D series में अगर मैं बात करता हूँ वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट कौन कौन शो नहीं करता है, अ, स्कैंडियम सिर्फ plus three oxidation state show करता है, जिंक सिर्फ plus two oxidation state show करता है, बाकी जितने भी एलिमेंट हैं वो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं। अगर मैं हाईएस्ट नंबर तक की बात करूँ तो वो जाता है मैग्नीज। मैग्नीज का एटॉमिक नंबर 25 होता है, कॉन्फ़िगरेशन करूँ तो four S two three D five. तो पहले देखिए अगर मैं four S two three D five को लिखूँ, ये हमारे पास है एस में दो इलेक्ट्रॉन और ये हमारे पास है थ्री डी, डी में कितने इलेक्ट्रॉन है, ये थ्री डी है, ये फोर एस है, एक दो तीन चार और ये पाँच। पहले एस के दो इलेक्ट्रॉन दे देगा तो प्लस टू, डी अपने इलेक्ट्रॉन एक एक करके देगा, है ना, तो plus three plus four plus five plus six plus seven हो जाएगा। और ऐसा क्यों होता है, due to its electronic configuration. अगला क्वेश्चन है, explain giving reason transition metals and many of their compound show paramagnetic behaviour. Show करते हैं, क्यों शो करते हैं? देखिए पैरामैग्नेटिक का मतलब होता है अट्रैक्शन, और अट्रैक्शन वही शो करेगा जैसे लाइक मैं हूँ, मैं शादीशुदा हूँ, मैं इधर उधर अट्रैक्शन नहीं शो कर सकता, दंगे हो सकते हैं घर में, बट तुम लोग शो कर सकते हो, है ना, अपोजिट साइड में अट्रैक्शन शो कर सकते हो तुम लोग को, सिंगल है तो सेम Chemistry में भी होता है, अगर किसी के पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो वो अट्रैक्शन शो करेगा, और अगर किसी के पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है तो वो अट्रैक्शन शो नहीं कर सकता। Paramagnetism arise from the presence of unpaired electron. Each unpaired electron has magnetic moment associated with its spin, angular momentum and orbit. ये है, है सिंपल सी बात लिखो, most of the transition elements have, uh, unpaired electron, that's why they are paramagnetic in nature and show attraction towards magnetic field. Magnetic moment को अगर हमें कैलकुलेट करना, फॉर्मूला क्या होता है, root n into n plus two, where n is number of unpaired electron. अगला है the enthalpy of atomization of the transition elements are high. Enthalpy of atomization क्या होता है कि एक सॉलिड सब्सटेंस को आपने गैसियस फॉर्म में कन्वर्ट करना है, तो ऑब्वियसली उसमें एनर्जी लगेगी। अब डी ब्लॉक के एलिमेंट्स क्या होते हैं, हार्ड मेटल होते हैं। हार्ड मेटल क्यों होते हैं, स्ट्रॉन्ग मेटालिक बॉन्ड, और स्ट्रॉन्ग मेटालिक बॉन्ड क्यों होता है, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की वजह से। जितने ज़्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं उतनी हार्ड मेटल होती है और उतना स्ट्रॉन्ग मेटालिक बॉन्ड होता है, तो उतनी ही एनर्जी लगेगी उसको मेटल से, अ, सॉलिड से गैसेस फॉर्म में कन्वर्ट करने में। Because of large number of unpaired electron in their atoms, they have strong interatomic attraction and hence stronger metallic bond between atoms, resulting in higher enthalpy of atomization. The transition metal generally form colored compound. अब सिंपल सी बात है भाई, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होने चाहिए और डीडी ट्रांजिशन होनी चाहिए। डीडी ट्रांजिशन क्या होता है, जैसे ये हमारे पास होता है बेटा डी जनरेट डी ऑर्बिटल, जिसमें डी के पांचों ऑर्बिटल के पास सेम एनर्जी होती है, ठीक है। ये इसकी स्प्लिटिंग हो जाती है, आ, ये है टी टू जी और ये है ई जी। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो ये इधर से इधर, लोअर से हाइयर की तरफ ट्रांजिशन शो कर सकते हैं, इसको बोलते हैं डीडी ट्रांजिशन, और यही रिजल्ट करता है किसमें, कलर शो करने में, इसी की वजह से आपको कलर दिखाई देता है। हम्म, Due to the presence of unpaired electron and d d transition, the transition metals are generally coloured. Transition metals and their compound act as good catalyst. ये भी बात मैंने बताई थी, क्यों होते हैं भाई, due to their ability to adopt multiple oxidation state. अगला है what is mean by disproportionation reaction. क्या मतलब है डिस्प्रपोर्शनेशन का? डिस्प्रपोर्शनेशन का मतलब होता है जब एक ही एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ भी रही है, घट भी रही है, एक ही एलिमेंट ऑक्सीडेशन भी शो कर रहा है और रिडक्शन भी शो कर रहा है। देखो ओके, ये हमारे पास कॉपर पॉजिटिव, जब हम इसको पानी में डालते हैं तो ये copper two positive and copper में ब्रेकडाउन हो जाता है। वन पॉजिटिव से टू पॉजिटिव हो गया, यानी कि ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ी है। वन पॉजिटिव से जीरो हो गया, यानी कि ऑक्सीडेशन स्टेट घटी है। यहाँ पर ये ऑक्सीडेशन शो कर रहा है और यहाँ पर ये रिडक्शन शो कर रहा है। सिमिलरली अगर हमारे पास M N O four two negative है, इसे बोलते हैं मैग्नेट आयन। इसको एसिडिक मीडियम में जब हम डालते हैं तो ये M N O four negative and M N O two में कन्वर्ट हो जाता है। यहाँ पर अगर आप इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट देखोगे तो प्लस सिक्स है, इस केस में देखोगे तो प्लस सेवन है, इस केस में देखोगे तो प्लस फोर है। तो सिक्स से सेवन भी हुई, सिक्स से फोर भी हुई। इसी को हम लोग बोलेंगे डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन। अगला है the E naught M two positive by M, इसे बोलते हैं standard electrode potential. Value for copper is positive zero point three four, what is the possible reason. मैं आपको एक चीज क्लियर कर देता हूं, जो मेटल्स होती हैं उनका स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल नेगेटिव होता है। थ्री डी सीरीज में आप देखोगे सभी का नेगेटिव है। मतलब रिडक्शन पोटेंशियल का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन को गेन करने की टेंडेंसी, इनकी कोई गेन करने की टेंडेंसी नहीं होती, इनकी लूज करने की टेंडेंसी होती है। तो इनका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल नेगेटिव होता है। बट एक इकलौता एलिमेंट है जो है कॉपर, जिसकी वैल्यू पॉजिटिव होती है। अच्छा, एक चीज़ मैं बता दूं कि जो ई नोट की वैल्यू होती है स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल या फिर कह लीजिए स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल, ये तीन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। Enthalpy of atomization, enthalpy of ionization, hydration enthalpy. पहले किसी एटम को सॉलिड से गैसेस फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, फिर उसमें से इलेक्ट्रॉन निकालते हैं और फिर उसको इलेक्ट्रॉन निकाल के जब वो आयन बन जाएगा, कटायन बन जाएगा, फिर हम उसको पानी में डाल लेंगे, है ना। इन तीनों केसेस में एनर्जी चेंज होते हैं। जैसे कि सॉलिड से अगर गैसेस फॉर्म में कन्वर्ट करना है, इंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन, जो कि एनर्जी आपको देनी पड़ेगी, एक एंडोथर्मिक प्रोसेस है। फिर उसको गैसेस फॉर्म में से इलेक्ट्रॉन निकालना है, वो होती है आयनाइजेशन इंथैल्पी, अगेन एक एंडोथर्मिक प्रोसेस है, है? और जब उसको पानी में डालते हैं तो एनर्जी रिलीज होती है, तो ये एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। इन सारे स्टेप्स को देखा जाता है। जनरली क्या होता है, हाइड्रेशन इंथैल्पी ज़्यादा होती है, हाइड्रेशन इंथैल्पी की वैल्यू नेगेटिव होती है, तो स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की वैल्यू भी नेगेटिव हो जाती है जनरली केसेस के अंदर। बट कॉपर के केस में क्या होता है कि हाइड्रेशन इंथैल्पी कम होती है, उतनी ज़्यादा एनर्जी रिलीज नहीं हो पाती जितनी होनी चाहिए थी, ठीक है, तो वैल्यू जो है पॉजिटिव रह जाती है, यही इसका रीजन है। अच्छा, ई नोट वैल्यू तीन पॉइंट पे आती है, enthalpy of atomization, enthalpy of ionization, hydration enthalpy, ठीक है। Copper has high value of enthalpy of atomization and low value of enthalpy of hydration. इसकी हाइड्रेशन इंथैल्पी कम है और एटमाइजेशन ज़्यादा है। देखो बेटा, ये दोनों जो एनर्जी है, क्योंकि इनमें एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही है तो ये वैल्यू होती है पॉजिटिव।
और इसमें एनर्जी रिलीज होती है तो ये वैल्यू होती है नेगेटिव, ये कम है, कम नेगेटिव है, ज़्यादा पॉजिटिव है, तो ओवरऑल जो चेंज है वो पॉजिटिव वैल्यू की तरफ चला जाता है। It means that energy required is not compensated by the energy released, therefore E naught copper 2 positive by copper is positive. याद रख लेना इसको। अगला है why are M N two positive compounds more stable than F E two positive towards oxidation to their plus three oxidation state. देखो यार, ऐसे ऐसे क्वेश्चन जब कभी आ जाए तो आप कॉन्फ़िगरेशन वाला फंडा पकड़ना। अब देखो एम एन टू पॉजिटिव ज़्यादा स्टेबल है then F E two positive, है ना, टुवार्ड्स देयर ऑक्सीडेशन, मतलब एम एन टू पॉजिटिव खुश एम एन टू पॉजिटिव में, एम एन थ्री पॉजिटिव नहीं होना चाह रहा, जबकि एफ ई टू पॉजिटिव खुश नहीं है एफ ई टू पॉजिटिव के साथ, वो एफ ई थ्री पॉजिटिव होना चाह रहा है। ऐसा क्यों? देखिए अगर आप इसकी कॉन्फ़िगरेशन करोगे एम एन टू पॉजिटिव में तो ये हो जाएगा A R eighteen four S zero three D five. अगर आप इसको देखोगे A R eighteen four S zero three D six. अगर थ्री पॉजिटिव में देखें तो ये A R eighteen four S zero three D five, और अगर आप यहाँ पर देखो तो A R eighteen four S two नहीं होगा, फोर एस जीरो होगा और थ्री डी फोर हो जाएगा। तो भैया एम एन टू पॉजिटिव क्यों खुश है? क्योंकि इसके पास exactly half filled D orbital है, स्टेबिलिटी है। On the other hand F E two positive खुश क्यों नहीं है? क्योंकि इसके पास डी सिक्स है, वो थ्री प्लस में जाना चाहेगा क्योंकि फिर उसके पास भी स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन आ जाएगी। सीन तो सारा किसका है? सीन तो सारा स्टेबिलिटी का ही है, हर कोई स्टेबल ही तो होना चाहता है। तो बेटा यही लिखा गया है, M N two को positive compounds are more stable due to half filled d orbital, F E two positive compounds are comparatively less stable as they have 6 electron in their orbital, so they tend to lose one electron from Fe2 positive and get stable 3d5 configuration. अच्छा, ये बात मैं आ, समझा चुका हूँ आपको। Oxygen and fluorine both have small size and high value of electronegativity, so they can oxidize the metal to their highest oxidation state. एक क्वेश्चन आप लोगों से पूछता हूँ कि इन दोनों में से भी कौन सा ऐसा एलिमेंट है जो ज़्यादा हायर ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है? वैसे तो जनरली दोनों ही शो करते हैं क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिव है, बट इन दोनों में से भी कोई एक है जो हायर ऑक्सीडेशन को जनरली सेटिस्फाई ज़्यादा करता है। अगला क्वेश्चन है डिस्क्राइब दी प्रिपरेशन, इसको देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, describe the preparation of potassium dichromate from chromite ore, what is the effect of increasing pH on a solution, और के एम एन ओ फोर भी बनाना है आपको फ्रॉम पायरोलुसाइट और। ये हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं कि पोटेशियम डाइक्रोमेट की प्रिपरेशन तीन स्टेप में होती है, इसको फेरोक्रोमेट से बनाया जाता है। पहले स्टेप में फेरोक्रोमेट से सोडियम क्रोमेट, फिर सोडियम क्रोमेट से सोडियम डाइक्रोमेट और फिर सोडियम डाइक्रोमेट से पोटेशियम डाइक्रोमेट। तो हमारे पास फेरोक्रोमेट है, इसको सोडियम में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग एन ए ओ एच का यूज़ कर सकते हैं जो कि बेस्ट है। इसके अलावा आप N A two C O three का भी यूज़ कर सकते हो, है ना, सेवन ओ टू। तो ये क्या किस में कन्वर्ट हो जाएगा? सोडियम क्रोमेट में। अब सोडियम क्रोमेट को सोडियम डाइक्रोमेट में कन्वर्ट करना है तो इसकी रिएक्शन कराएंगे विद एसिड, तो ये हमारे पास डाइक्रोमेट हो जाएगा, सोडियम डाइक्रोमेट। और सोडियम डाइक्रोमेट को अगर आपको पोटेशियम डाइक्रोमेट में कन्वर्ट करना है तो इसकी रिएक्शन करा दो के सी एल के साथ, तो क्या होगा, सोडियम की जगह पर के चला जाएगा, K two C R two seven, और यहाँ पर बन जाएगा टू एन ए सी एल। ठीक है, अब इनके अगर स्ट्रक्चर की बात करते हैं बेटा तो डाइक्रोमेट का इस तरह से है, दो टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर होंगे, और अगर मैं क्रोमेट की बात करूँ तो सिंगल टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर होगा। ये दोनों कलर्ड क्यों हैं? अच्छा, इसका कलर येलो होता है, इसका कलर ऑरेंज होता है। डाइक्रोमेट का कलर ऑरेंज होता है और क्रोमेट का कलर येलो होता है। कई बार आपसे yellow colour compound, orange colour compound कह के बात कर दी जाती है, तो आप समझ जाना कि वो क्रोमेट और डाइक्रोमेट की बात कर रहा है। अगर आप क्रोमेट में को एसिडिक मीडियम में डालते हो, मतलब पीएच लेस देन सेवन लेते हो, तो वो डाइक्रोमेट में कन्वर्ट हो जाता है। और अगर आप डाइक्रोमेट को पीएच मोर देन सेवन लेके चलते हो, बेसिक मीडियम में लेके चलते हो, तो वो क्रोमेट में कन्वर्ट हो जाता है। पायरोलुसाइट्स और से आपको बनाना है के एम एन ओ फोर, तो दो स्टेप होगी। सबसे पहले पायरोलुसाइट से पोटेशियम मैग्नेट और फिर पोटेशियम मैग्नेट से पोटेशियम परमैंगनेट। ये हमारे पास पायरोलुसाइट है, इसको पोटेशियम के साथ ट्रीट करेंगे, है ना, पोटेशियम वाले किसी कंपाउंड के साथ, that is K O H, air के साथ गर्म करेंगे तो ये हमारे पास बन गया K two M N O four potassium manganate. इसकी रिएक्शन करेंगे सी एल टू के साथ तो हमारे पास बन जाएगा के एम एन ओ फोर। अच्छा, आपके पास कुछ रिएक्शंस हैं जो आपको कंप्लीट करनी है। ये हमारे पास है क्रोमेट आयन, इसको एसिडिक मीडियम में डाला तो डाइक्रोमेट में कन्वर्ट हो जाएगा। के एम एन ओ फोर को गर्म किया गया तो ये अपने पिछले कंपाउंड में जिससे बनाया गया था, that is K I two M N O four, M N O two O two में कन्वर्ट होगा। एम एन ओ फोर नेगेटिव है एसिडिक मीडियम में, एम एन ओ फोर नेगेटिव यानी कि परमैंगनेट आयन, वो तो चाहे किसी भी मीडियम में हो, वो एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। तो एफ ई टू पॉजिटिव को कन्वर्ट कर दिया जाएगा एफ ई थ्री पॉजिटिव में और एम एन ओ फोर कन्वर्ट होता है एम एन टू पॉजिटिव में। उसके बाद है एम एन ओ फोर नेगेटिव है, परमैंगनेट आयन है, न्यूट्रल मीडियम में है, आयोडीन है, आई नेगेटिव है, सॉरी आयोडाइड आयन है, तो आयोडाइड आयन कन्वर्ट होगा आयोडेट के अंदर। ये इंपॉर्टेंट बात है, आयोडाइड आयन आयोडीन में कन्वर्ट होगा अगर पोटेशियम परमैंगनेट या फिर पोटेशियम डाइक्रोमेट वो एसिडिक मीडियम में है। अगर आपने परमैंगनेट को न्यूट्रल मीडियम में ले लिया या फिर अल्कलाइन मीडियम में ले लिया तो आई नेगेटिव कन्वर्ट होता है आयोडेट के अंदर। ये बात याद रखिए बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है, यही एक अजीब सा एक्सेप्शन है और कोई नहीं। उसके बाद है डाइक्रोमेट आयन को एसिडिक मीडियम में लिया गया, डाइक्रोमेट आयन एसिडिक मीडियम में ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, एफ ई टू पॉजिटिव को कन्वर्ट कर देगा एफ ई थ्री पॉजिटिव के अंदर, वेरी नाइस। यहाँ पर क्या आ जाएगा, एफ ई थ्री पॉजिटिव आ जाएगा। उसके बाद है M N O four negative, C two O four है, M N O four negative है एसिडिक मीडियम में तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। C two O four negative, इसको टू नेगेटिव, इसे बोलते हैं oxalate ion, oxalate ion convert हो जाता है कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर। अगले क्वेश्चन है, compare the actinoids with that of lanthanoids with reference to electronic configuration, oxidation state, chemical reactivity. तो कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो लैंथेनॉइड में फोर एफ में जाते हैं इलेक्ट्रॉन और एक्टिनॉइड में फाइव एफ में जाते हैं, बाकी तो सेम सेम सा ही है। इसमें six S two, five D zero two one, four F one two fourteen, और इधर क्या है, ये है इधर seven S two, six D zero two one, five F one two fourteen. उसके बाद एटॉमिक एंड आयनिक रेडियाई दोनों का साइज डिक्रीज होता है, एक्टिनॉइड का ज़्यादा डिक्रीज होता है। ये लिखा गया है the atomic size of lanthanoids decreases from lanthanum to lutetium, though the decrease is not regular in case of atomic radii, while the decrease in the ionic radii is regular. Decrease in size between two successive element is higher in actinoids. और एक्टिनॉइड्स में ज़्यादा साइज डिक्रीज होता है, क्यों डिक्रीज होता है?
क्योंकि फाइव एफ की शील्डिंग इफेक्ट बहुत पुअर होता है। ऑक्सीडेशन स्टेट की बात करें तो फोर एफ वाले लेंथेनॉइड्स प्लस थ्री शो करते हैं, साथ साथ प्लस टू प्लस फोर भी शो करते हैं। एक्टिनॉइड प्लस थ्री से लेकर प्लस सेवन तक शो करते हैं। और क्यों होता है ऐसा, एक्टिनॉइड्स इतनी ज़्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट तक क्यों चले जाते हैं? This is due to the fact that the five F, six D and seven S levels are of comparable energy, उनके पास बराबर सी एनर्जी होती है। Chemical activity, actinoids radioactive element है तो बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं। What is lanthanoid contraction? The atomic and ionic radii decreases from lanthanum to lutetium. This is due to the unique property of lanthanoid, which is known as lanthanoid contraction. ऐसा होता क्यों है? पुअर शील्डिंग होती है फोर एफ की, और क्यों होती है? Diffuse shape of F orbital. Consequence क्या हुए? कोवेलेंट नेचर जो होती है वो इंक्रीज करती है लेफ्ट राइट हाइड्रोक्साइड्स की। बेसिक करैक्टर जो है वो डिक्रीज करता है, लेंथेनॉइड्स को सेपरेट करना मुश्किल हो गया। एंड जिरकोनियम होफमेनियम या फिर कह लीजिए four D and five D series के एलिमेंट्स का साइज सिमिलर हो गया, ये इसके कंसिक्वेंसेस थे, ठीक है ना। आगे मूव करते हैं। C U one positive ion is not stable in aqueous solution. जब भी कॉपर पॉजिटिव को एक्वस सॉल्यूशन में डाला जाता है तो वो कन्वर्ट हो जाता है सी यू टू पॉजिटिव में एंड सी यू में, वो डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन शो करता है। लिखा गया है copper one positive ion in aqueous solution undergo disproportionation. The stability of copper two positive rather than copper one positive. देखो अगर आप देखो कंपेयर करोगे कॉपर वन पॉजिटिव को सिर्फ कॉन्फ़िगरेशन से तो आपको दिखाई देगा कॉपर वन पॉजिटिव के पास थ्री डी टेन है, कॉपर टू पॉजिटिव के पास थ्री डी नाइन है। तो फिर क्या कॉपर टू पॉजिटिव को ज़्यादा स्टेबल बना रही है एक्वस सॉल्यूशन में? हाइड्रेशन इंथैल्पी, ठीक है। Is due to the much more negative hydration enthalpy of copper two positive than copper one positive. Name the oxometal anion of the first series. Oxometal anion मतलब ऑक्सीजन के साथ जुड़ा हो, नेगेटिव चार्ज भी हो। In which the metal exhibit the oxidation state equal to its group number. तो सबसे पहले हमारे पास M N O four negative. अगर आप M N O four negative को देखो, मैग्नीज का जो ग्रुप नंबर है वो सेवन होता है। तो आपने M N O four negative को देखा, एम एन को क्या मान लिया आप लोगों ने? एक्स, है ना। ऑक्सीजन चार है कि ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस टू होती है, is equal to minus one, X is equal to कितना आ गया? सेवन। या फिर डाइक्रोमेट को देख लो, C R two O seven two negative है, क्रोमियम को क्या मान लोगे? एक्स कितने क्रोमियम है? टू, ऑक्सीजन कितने हैं? Seven, minus two is equal to minus two, two X minus fourteen उधर जाके plus fourteen, fourteen minus two, two X is equal to twelve, X is equal to twelve by two, that is six. Solve कर लेना, ये मैथ है, इतना तो आता ही होगा, ठीक है। और भी कई सारे एग्जाम्पल दिए गए हैं। अगला क्वेश्चन है व्हाट आर इंटरस्टिशियल कंपाउंड। मैंने आपको बताया था कि जो डी ब्लॉक के एलिमेंट्स होते हैं, एटम्स हैं, स्फेरिकल शेप के हैं, और स्फेरिकल एटम्स को आप कितना फिट कर दीजिए कुछ ना कुछ स्पेस वैकेंट रह ही जाएगा। इस वैकेंट स्पेस को हम लोग बोलते हैं इंटरस्टिशियल साइट। और जब इन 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 इंटरस्टिशियल साइट्स के अंदर हम छोटे छोटे एटम्स को फिट कर देते हैं तो हमारे पास क्या बन जाते हैं भैया, क्या बन जाते हैं? Interstitial compound. Interstitial compounds are those which are formed when small atoms like hydrogen, carbon, boron, nitrogen are trapped inside the crystal lattice of metal. They are usually non-stoichiometric. Example है TiC, Mn4, Four N F E three H V H zero point five six. Properties की बात करें, क्या खास बात है इनकी? They have high melting point and higher than those of pure metal. They are very hard. Some borides approach diamonds in hardness, बहुत हार्ड होते हैं, डायमंड के बराबर तक की हार्डनेस कई बार अप्रोच कर जाते हैं लोग। They retain metallic conductivity, they are chemically inert. Last question है, which is stronger reducing agent, C R two positive और F E two positive, why? Reducing agent मतलब जो दूसरों पे रिडक्शन करवाए और खुद पे ऑक्सीडेशन कराए। देखो यार, देख के तो ये लगता है कि यार एफ ई टू पॉजिटिव होना चाहिए, है ना, क्योंकि एफ ई टू पॉजिटिव जो है एफ ई थ्री पॉजिटिव में हो जाएगा, डी फाइव कन्फिग्रेशन आ जाएगी। और क्रोमियम टू पॉजिटिव की अगर ऑक्सीडेशन करें तो क्रोमियम थ्री पॉजिटिव हो जाएगा, जिसके पास डी थ्री कन्फिग्रेशन होगी। तो मैं आपको एक सीन क्लियर करता चलूँ कि क्रोमियम के लिए डी थ्री कन्फिग्रेशन बहुत स्टेबल मानी गई है, बहुत स्टेबल, ठीक है ना। तो क्रोमियम की डी थ्री कहते हैं ना, आ, मतलब ओवर जंप कर जाती है, ओवर वैल्यू कर जाती है then F E three positive से। याद रखना एक्सेप्शनल केस है, दैट्स वाई ही तो इंपॉर्टेंट है। Chromium two positive is stronger reducing agent, D four से डी थ्री हो जाएगा, ठीक है। But D six D five occur in case of F E two positive. In a medium like water D three is more stable as compare to D five, याद रख लेना भाई। तो यही है बेटा हमारे पास D block, D and F block elements. कोशिश की है कम टाइम में आपको सबको समझाऊं, स्टिल आपके कुछ भी डाउट आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, इसका डिटेल वन शॉट देख सकते हो, ठीक है। और ये नोट्स आपको मिल जाएंगे Telegram Channel जो कि bharat panchal sir के नाम से है, free of cost. That's all in this video, बहुत जल्द मिलते हैं, बहुत ख्याल रखिए, God bless you all, please take care, जय हिंद।